नमस्कार, आप सबका स्वागत है let's crack UPSC CSE Hindi में। मैं Lalit Yadav आप सबका वेलकम करता हूं, सबका हार्दिक स्वागत है यहां पर। और आज की क्लास में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक उस पर डिस्कशन करेंगे, राष्ट्रीय एकता के ऊपर, और राष्ट्रीय एकता के कौन-कौन से खतरे हैं, उन मेन मेन खतरों के ऊपर हम चर्चा करते हुए चलेंगे। तो सबसे पहले तो आप सबको आज के प्यार मोहब्बत भरे दिन की शुभकामनाएं, साथ ही हमारे जो पुलवामा हमले में जो वीरगति को प्राप्त हुए शहीदों को, उनको श्रद्धांजलि, उनको नमन हमारी तरफ से। चलिए तो क्लास स्टार्ट करते हैं। आज बहुत इंटरेस्टिंग मज़ेदार चैप्टर होने वाला है, जिस तरीके से आप पिक्चर देख पा रहे होंगे स्क्रीन के ऊपर राष्ट्रीय एकता को लेकर के। तो आगे बढ़ने से पहले आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन मैं अपने बारे में देना चाहूँगा। मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने डबल एम ए किया है लोक प्रशासन राजनीति विज्ञान से, दोनों से जे आर एफ है, बी एड किया है, एम फिल किया है, सी टेट क्वालिफाई है, एम फिल और एम ए में गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ यूनिवर्सिटी में फर्स्ट। साथ ही और भी बहुत सारी अचीवमेंट्स हैं जो आप देख पाएंगे। आपको अगर पीडीएफ चाहिए तो ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएंगी सारी की सारी। अनअकैडमी का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, उसका नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। जितनी भी पीडीएफ हैं पूरे सिलेबस की मैंने फ्री में अपलोड कर रखी है, आप जाइए डाउनलोड कीजिए। मेरी क्लासेस का नोटिफिकेशन भी आपको यहाँ से मिल जाएगा। और अगर आप इंडिया के सारे टॉप एजुकेटर से एक ही जगह पर एक साथ पढ़ना चाहते हैं तो अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, काफ़ी अच्छे ऑफर सभी चल रहे हैं। अनअकैडमी का ऐप इसके लिए आपको मोबाइल में डाउनलोड करना है, UPSC CSE का गोल सेलेक्ट करना है और ये गेट सब्सक्रिप्शन हरे रंग में आता है, इसके ऊपर टच करना है तो आपके सामने इस तरीके की स्क्रीन खुल जाएगी। देखिए जी, दो तरीके के कोर्स हैं अनअकैडमी पर, एक प्लस और एक आइकोनिक। आइकोनिक में अनअकैडमी थोड़ी फैसिलिटीज एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा देती है आपको, लग्जरी वाली फीलिंग आती है उसमें कि एक तो मेंटर मिल जाता है अनअकैडमी से गाइड करने के लिए, दूसरा आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस रेगुलर बेसिस पर होती है जिससे आपका मेंस में अच्छा स्कोर आने की संभावना बनी रहती है, तो इसलिए उसकी फीस थोड़ी सी ज़्यादा है। लेकिन एक चीज़ में यहाँ पर आपका हमेशा मेरी तरफ से आपको सहयोग मिलेगा कि जब भी आप कोर्स ज्वाइन करते हैं तो यहाँ पर एक कोड डालना पड़ता है आपको, अप्लाई कोड। यहाँ पर आपको एल वाई लाइव ये रेफरल कोड डालना है। इस कोड को याद रख लीजिए, आपके बहुत काम का कोड है, क्योंकि हम इसको code to success magical code भी कहते हैं। इसका कारण क्या है समझिए। सबसे पहले तो आपको इसको लगाते ही टेन परसेंट की फीस में छूट मिल जाएगी। दूसरा, जितने भी टीचर्स हैं अनअकैडमी पर सबकी क्लासेस मिल जाएंगी, सारे नोट्स, बुक्स UPSC की जितनी भी हैं वो सारे के सारे अपडेटेड स्टडी मटेरियल अनअकैडमी का आपके घर पे पहुंचा दिया जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी मेरी। मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को, बच्चों को पर्सनली मेंटर करता हूं, पर्सनली गाइड करता हूं, वन ऑन वन गाइडेंस देते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज यही है UPSC की जर्नी में कि आपको कोई एक प्रॉपर गाइड करने वाला मिल जाए और टीचर मिले, मैनेजर, मैनेजर असिस्टेंट के मुकाबले बजाय एक टीचर आपको गाइड करे, ज़्यादा बेटर रहता है।
और उसी चीज़ की ज़रूरत है। उसके लिए टीचर को अपना टाइम देना पड़ता है, तो मैं अपना टाइम अपने सारे स्टूडेंट्स को देता हूं। आप कभी भी जब कॉन्टैक्ट करेंगे तो आपका कॉन्टैक्ट डायरेक्ट मेरे से ही होता है, मैं ही रिसीव करता हूं, मैं ही आपको वापस कॉल बैक भी करता हूं। तो अगर आपको प्रॉपर गाइडेंस चाहिए तो आप यही कोड लगाना, एग्जाम पास होने तक आपको गाइड करेंगे। किसी भी चीज़ में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आनी आएगी। जब भी सब्सक्रिप्शन लेना हो पहले एक बार मेरे से बात जरूर कर लेना है, ठीक है। कोड का याद रखिए L Y live. Optional course लेना चाहते हैं वो भी आप इस कोड से ले सकते हैं। अभी टेस्ट सीरीज अनअकैडमी ने लॉन्च की है, बहुत सस्ती सी है, ये भी एल वाई लाइव कोड से ले सकते हैं। जो स्टूडेंट्स वन टाइम पेमेंट नहीं कर सकते, आप ई एम आई पर भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड या बजाज के कार्ड से। अगर वो नहीं है तो आप अनअकैडमी एजुकेशन लोन भी प्रोवाइड करता है आपको, तो वो एजुकेशन लोन से आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। टेन परसेंट डिस्काउंट यहाँ पर भी आपको मिलेगा, कोई एक्स्ट्रा फीस नहीं लगती है। इसका प्रोसेस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक में आपको मिल जाएगा, ठीक है। वो लोन का फॉर्म भर देना है, उसमें अपना नाम, मोबाइल नंबर, मेरा नाम और मेरा रेफरल कोड जरूर डालना, तो आपको लोन मिल जाएगा। रेफरल कोड में ध्यान रखिए L Y L I V E, ये आपका रेफरल कोड है जो आपको वहां पर अप्लाई करना है, तो आपको लोन मिल जाएगा और मेरी गाइडेंस भी मिल जाएगी। कहीं से भी कॉल आए, कभी भी कोई भी चीज़ पूछा जाए तो उनको बोलो कि एल वाई लाइव कोड लगाना है भाई, इसी से लेना है। आपकी सारी समस्याओं का समाधान यहाँ पर है। नए बैचेस सोलह तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं, हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल दोनों में आपको मिलते हैं। कभी भी कोर्स ज्वाइन करो तो दो साल से कम मत करना, कोई बेनिफिट नहीं है, दो या तीन साल का ही करना, वही बेनिफिशियल रहता है। और हर संडे को स्कॉलरशिप टेस्ट होता है, ये भी ज्वाइन करके प्राइजेस जीत सकते हो। ये मेरे कोर्सेज हैं जो मार्च में स्टार्ट होने वाले हैं बहुत सारे, तो आप जब ज्वाइन करेंगे तो आपको मेरी ये क्लासेस वहां पर मिलेंगी साथ में। चलिए तो आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं, राष्ट्रीय एकता। तो बहुत सारे काफ़ी दिनों के बाद से हम क्लासेस कंटिन्यू कर रहे हैं, तो धीरे धीरे समय लग रहा है सारे स्टूडेंट्स को जागने में, आने में कि हाँ चलो टीचर आ गए हैं, ललित सर आ गए। अब से आपके लिए रेगुलर क्लासेस हुआ करेंगी, रात में नौ बजे डेली लाइव आया करूँगा, और छः बजे जो बाइलिंगुअल क्लास है उसके लिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ सेशंस, तो वो सेशन रिकॉर्डेड सेशन वहाँ पर प्रीमियर हो जाया करेंगे। एक या दो दिन के बाद से बाइलिंगुअल के भी आने स्टार्ट हो जाएंगे। चलिए, तो आज तो खुश तो बहुत होंगे आप सब लोग, क्योंकि एक तो आप सबकी पसंद का दिन है, युवा लोग हैं, यंग एज में हैं, तो ऐसे में दिल में कुछ कुछ तो होता ही है। और आज का दिन भी आप सभी के लिए इस तरीके का खास दिन रहा होगा। किसी के लिए आज का दिन इतना बेहतर रहा होगा कि उसके ज़िंदगी के सपने साकार होने जैसे लगा होगा। किसी को जिसकी चीज़ें हुई नहीं होंगी, बात नहीं बनी होगी, तो उनके लिए हो सकता है कि आज का दिन सदमे से भरा रहो, रहा हो, <laughs> दुख भरा रहा हो, प्रपोजल एक्सेप्ट ना हुआ हो तो, है ना। तो ये भी ध्यान रखना है, अच्छी चीज़ है। इनके साथ साथ आज के दिन हमें अपने उन सारे वीर गति को प्राप्त शहीदों को भी श्रद्धांजलि देनी चाहिए, नमन करना चाहिए। जो पुलवामा हमला जो हुआ था जम्मू कश्मीर के अंदर, उसमें जो लोग शहीद हुए थे, तो उन सबको भी हमारी तरफ से बहुत बहुत सभी के लिए श्रद्धांजलि। और उन्हीं सब के दम पर वो सब लोग जो हमारी सुरक्षा में मौजूद रहते हैं, तभी हम इतनी चैन की नींद सो पाते हैं, इतने सारा काम कर पाते हैं, आप सब लोग इतने फ्री होकर के अच्छे से क्लासेस कर पाते हैं। तो उनके लिए भी, उनको भी याद रखना है, उनको भी भूलना नहीं है, ठीक है, उनका योगदान बहुत ज़्यादा है। चलिए, तो नेशनल इंटरेस्ट, हम राष्ट्रीय एकता, राष्ट्रीय एकता की बात करेंगे। सॉरी, नेशनल इंटरेस्ट निकला गलती से। तो आगे बढ़ने से पहले जरा जोश बता दीजिए, हाउस द जोश, कैसे है जोश आपका, जिंदा है कि नहीं? हाउस द जोश, हाई है कि नहीं? एक हाई सर का आंसर आपको आना चाहिए, ठीक है। चलिए जी, तो राष्ट्रीय एकता की बात करते हैं। अगर हम भारत की बात करते हैं मेरे दोस्त, तो भारत एक ऐसा देश रहा है जो वर्ल्ड के अंदर, पूरे दुनिया के अंदर एक यूनिक, अजीब किस्म का, अजूबा किस्म का देश है। हर चीज में देखोगे तो कुछ ना कुछ यूनिकनेस यहां पर देखने को मिलती है। और सबसे बड़ी इसकी जो यूनिक चीज है, जो पूरे विश्व से इसको अलग बनाती है, वो है इसकी विविधता, डाइवर्सिटी। और डाइवर्सिटी भी किसी एक दो चीज को लेकर के नहीं है, हर मामले में ले लो डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी। अगर हम विविधता की बात करते हैं तो आप क्षेत्र की बजाय अगर यहां पर बात कर रहे हैं तो आप देखना कि पूरा भारत, जम्मू कश्मीर से कन्याकुमारी, एक ही समय में एक ही जगह पर आप देखोगे, एक ही समय के अंदर दोनों अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग आपको परिस्थितियां देखने को मिलेगी। एक समय जहां पर लद्दाख में बर्फबारी हो रही होगी तो उसी तरफ राजस्थान के अंदर सूखा पड़ा होगा, है ना, गर्मी पड़ रही होगी, बहुत भयंकर गर्मी हो रही होगी। कहीं का मौसम कुछ है, कहीं पर अलग है, है ना। तो मौसम में रहने सहने उसमें भी आपको डाइवर्सिटी देखने को मिलती है। लोगों में डाइवर्सिटी मिलती है। दुनिया के जितने भी धर्म है ना, सभी धर्मों के लोग भारत के अंदर रहते हैं, ठीक है। कोई भी धर्म ऐसा नहीं है जिसके लोग भारत में ना रहते हो। तो हर धर्म के लोग, जाति अगर हम बात करें कास्ट, तो हर धर्म में अलग-अलग प्रकार की जातियां आपको देखने को मिलेंगी। और भारत में तो सैकड़ों प्रकार की जातियां आपको देखने को मिलती हैं। और हर जाति, हर धर्म के अपने अपने रीति रिवाज होते हैं, अपने अपने कार्य करने के तरीके होते हैं, अपने अपने पर्सनल लॉज भी होते हैं। शादी विवाह, परंपरा, तलाक, इनके सारे अलग-अलग मामले होते हैं। रहन सहन भी अलग हो जाता है, खाने पीने की प्रवृत्तियां भी अलग देखने को मिल जाती हैं क्षेत्र के आधार पर। भाषा आप देखोगे तो भारत के अंदर कोई एक भाषा, एक लैंग्वेज तो है नहीं जो पूरे भारत में केवल एक ही लैंग्वेज बोली जाती हो। हर थोड़ी दूरी के पर आपको भारत में भाषा बदलती हुई दिख जाएगी। और भाषा की तो बात ऐसा है कि आप 50 किलोमीटर चलो, अपने क्षेत्र से 50-60 किलोमीटर चलो, दूर चलोगे तो आपको वहां पर उसकी आपकी एक नई बोली देखने को मिल जाती है। 100-150 किलोमीटर दूर चलोगे तो पता चलेगा भाषा ही चेंज हो गई। तो अलग-अलग प्रकार की भाषाएं, अलग-अलग तरीके की चीजें, जिससे भारत एक विविधता वाला देश बना। अब जब इतनी सारी डाइवर्सिटी है जिसमें कोई भी चीज एक नहीं है, सब अलग-अलग चीजें, उसके बावजूद ये एक बहुत बड़ी आश्चर्य की बात है पूरे विश्व के देशों के लिए। जो दूसरे देश हैं, जो उनके लिए ये बहुत बड़े आश्चर्य की बात रहती है कि यार ये इंडिया आखिरकार इतनी बड़ी महाशक्ति बन कैसे रहा है, इतने ज्यादा डेवलपमेंट, इतना ज्यादा विकास वो कर कैसे रहा है। क्योंकि जिस तरीके की डाइवर्सिटी, विविधता है भारत के अंदर है, उसके हिसाब से तो भारत में समय-समय पर कोई ना कोई विवाद ही उत्पन्न होते रहने चाहिए, आपस में ही लड़ते झगड़ते रहने चाहिए। लेकिन इतनी विविधता होने के बावजूद भारत इतना आगे बढ़ा, तो उसका रीजन है, उसका रीजन क्या है समझिए। भारत जो है विविधताएं जरूर है, लेकिन इन विविधताओं के साथ-साथ भारत में कहावत फेमस है जिसको बोला जाता है विभिन्नता में एकता, है ना, unity इन डाइवर्सिटी। और उसका रीजन क्या है, उसका रीजन समझिए, उसका रीजन है भारत का संविधान। ठीक है, भारत का संविधान इस तरीके से बनाया गया कि उसने पूरे भारत को एकता के सूत्र में पिरो करके रखा। तो अंग्रेज लोगों के लिए जो कि भारत में आए थे, जिन्होंने भारत में फूट डालो शासन करो की नीति प्रारंभ की, और वहां से भारत के अंदर अलग-अलग अलगाव वाली चीजें पैदा हुई, लोगों में आपस में वैमनस्य आने लगा। जब हमने हमारा संविधान बनाया तो हम संविधान बनाने के बाद उस संविधान के माध्यम से हमने ऐसे सारे खतरे जो देश की एकता के सामने आते उनको दूर करने की कोशिश की। फॉर एग्जाम्पल अगर आप देखोगे संविधान के अंदर तो आर्टिकल 14 से 18 आप देखोगे राइट टू इक्वालिटी, जिसको हम समानता का अधिकार या समता का अधिकार बोलते हैं, सभी लोगों को बराबर अधिकार, आप किसी जाति के हो, धर्म के हो, लिंग के हो, भाषा के हो, आपके साथ किसी तरीके का भेदभाव नहीं किया जाएगा। UPSC का फॉर्म निकला हुआ है, आप सभी लोग UPSC की तैयारी करने वाले मेरे प्यारे मित्र हैं। अभी आप देखेंगे UPSC के एग्जाम में अभी फॉर्म भरते हैं तो क्या कहा जाता है कि केवल एक ही जाति या एक ही धर्म के व्यक्ति फॉर्म भर सकते हैं, बाकी नहीं भर सकते। नहीं, सभी के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटी है, है ना। इवन जो ऐसे वर्ग जो सक्षम नहीं थे, कैपेबल नहीं थे सामाजिक और आर्थिक रूप से, और जो कमजोर हो गए थे, विकास की दौड़ में मुख्य धारा से पीछे रह गए थे, उनको भी ऊपर उठाने के लिए, उत्थान के लिए सामाजिक न्याय के सिद्धांत के तौर पर आरक्षण भी जोड़ दिया गया। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार दिया गया, आप कोई भी धर्म अपनाइए, किसी तरीके से उसका प्रचार प्रसार कीजिए, अपने धार्मिक अनुष्ठान कीजिए, कोई रोक टोक नहीं। तो ये सारी चीजें ऐसी हुई कि संविधान ने भारत को एकता के सूत्र में पिरो दिया और उस एकता के सूत्र में पिरोया और उसने ये आकांक्षा रखी कि आने वाले समय में जैसे जैसे हम आगे ग्रो करेंगे, भारत एक महान, एक विशाल ऐसा देश बनेगा जिसमें आपसी वैमनस्य खत्म हो जाएगा। ये सारी की सारी चीजें इसमें रही। और किसी भी देश के विकास के लिए आवश्यक भी है कि सब लोग एक रहें।
और आपने तो ये ये भी सुनी होंगी कई सारी कहावतें या फिल्में अगर आप देखते होंगे तो हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में हैं भाई भाई, तो वो क्या दिखाता है कि हम ब्रदरहुड है। और हमारे यहां पर एक प्रस्तावना के अंदर भी बंधुता वर्ड जो है आप देखोगे वो आपको देखने को मिल जाता है। अब ये मत सोच लेना लड़कियां की सर आप तो भेदभाव कर रहे हो, लड़कों के बारे में बोल रहे हो, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई। सर बहन बहन क्यों नहीं हो सकती? बहन बहन भी हो सकती है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में बहन बहन, बस उसमें भी खुश हो जाना। <laughs> तो जेंडर बायस नहीं है, वो बस एक कहावत थी उस तरीके से कहने की, तो वो उस तरीके से बोलेगी। लेकिन बेसिकली कहने का मतलब यह है कि हम इस तरीके की प्रवृत्तियां भारत में संविधान के द्वारा उत्पन्न की गई कि हम सब लोग एक दूसरे के साथ मिलजुल करके प्यार मोहब्बत से अच्छे से रहने लगे। लेकिन जब इस तरीके की चीजें होती है तो इसके लिए कोई ना कोई समस्याएं, संकट भी उत्पन्न होते हैं। हर अच्छी चीज को किसी ना किसी चीज से खतरा होता है। जैसे कि आप लोगों की सुंदरता, जो कई लोग बड़े अपने आप को आ, सुंदर बनाए रखना चाहते हैं ना, तो आपकी सुंदरता को धूप से खतरा हो जाता है। गाना सुनते धूप में निकला ना करो रूप की रानी, गोरा रंग काला ना पड़ जाए, है ना। तो फिर मैक्सिमम लड़के लड़कियां सभी धूप में निकलने से कतराते हैं या मुंह ढक करके कैप लगा करके फिर जाएंगे, धूप लग जाएगा तो ओ माय गॉड काले हो गए हम, टैन हो जाएंगे। बेसिकली हर एक अच्छी सही चीज के लिए कोई ना कोई चुनौती खतरा होता है। ऐसे ही हमारी जो एकता है, हमारे जो देश के अंदर जो सारे लोगों के बीच का जो एकता की प्यार मोहब्बत की भावना है, इसके लिए भी कई सारे खतरे हैं। और उन खतरों का नाम अगर आप देखोगे तो ये इधर आपको पिक्चर देखते हुए समझ में आ जाएगा। ये ऐसी चीजें हैं जो भारत के अंदर भारत की राष्ट्रीय एकता को नुकसान पहुंचाने में, अवरोध पहुंचाने में बड़ी भूमिका निभाते हैं। अब इनको एक एक करके हम चेक करते हुए चलेंगे कि ये क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो क्षेत्रवाद, उस क्षेत्रवाद को हम समझेंगे। मेरे दोस्त आप लोग जिंदा है कि नहीं क्लास के अंदर? जिंदा है? अरे यार मैं अभी मैं मान रहा हूं आज प्यार मोहब्बत वाला दिन है, वैलेंटाइन डे है, लेकिन क्लास के अंदर तो आप थोड़ा सा अगर क्लास पे फोकस करोगे ना तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। इधर फोकस करेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा। कमेंट बॉक्स में ऐसे ही आपस में ही किसी के साथ चैट में लगे रहने से ना तो कोई पटने वाला ना कोई पटने वाली। पढ़ाई पे ध्यान दोगे तो सब कुछ हो जाएगा। तो अब यहां पर करते रहेंगे एंटरटेनमेंट की जहां जहां जरूरत होगी, मैं हूं आपके लिए एंटरटेन करने के लिए, तो आपको एंटरटेनमेंट मिलता रहेगा। चलिए, तो सबसे बड़ा खतरा जो है वो क्षेत्रवाद को लेकर के है, अगर उसकी हम बात करें। अब क्षेत्रवाद में क्या आ जाता है इस चीज को समझना। भारत का आप मैप देखते हैं, इंडिया में एक बहुत बड़ी समस्या क्षेत्रवाद को लेकर के समय समय पर उभरने लगी है।
अब उस क्षेत्रवाद को समझिए, जैसे कि आपने कई बार आ, नाम सुना होगा, नारे सुने होंगे कि महाराष्ट्र केवल मराठियों के लिए, गुजरात केवल गुजरातियों के लिए, है ना, इस तरीके के नारे सुने होंगे। तो बेसिकली उसमें क्या किया जाता है कि एक विशेष क्षेत्र की एक विशेष पहचान बनाई जाती है और वहां पर रहने वाले जो लोग हैं और वहां पर जो पार्टियां हैं, पॉलिटिकल पार्टियां, वो अपने एक विशेष दर्जे के लिए संघर्ष करती हुई वहां पर नजर आती हैं और दूसरे समुदाय या दूसरे क्षेत्र के लोगों के साथ वो अपना संबंध उतना नहीं बना पाते हैं। इसका एक क्लासिकल एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं, समझिएगा। आप देखेंगे कि आ, उत्तर भारत के, उत्तर प्रदेश, बिहार, यहां से काफी सारे लोग मजदूरी करने के लिए दूसरे राज्यों में जाते हैं। जैसे मान लीजिए पंजाब में गए, गुजरात में गए, महाराष्ट्र में गए, और आपने न्यूज़पेपर में ऐसी कई सारी खबरें सुनी होंगी कि वहां पर स्थानीय लोगों ने इन सभी लोगों के खिलाफ मोर्चा निकाला, इनका जो बिजनेस था ये वहां पर अगर ठेला लगाते थे तो ठेला इनका गिरा दिया जाता, भगा दिया जाता, उनको बोलते कि भाई ये तो हमारा राज्य है, केवल हम ही रहेंगे, तुम यहां पर कैसे आ गए, तुम निकलो यहां से, बाहर निकलो, अपने अपने क्षेत्र की लेकर के। तो ये इस तरीके की प्रवृत्तियां जो है ना, वो प्रवृत्तियां देश की एकता के लिए खतरा है, क्योंकि भारत के संविधान में तो आपको पूरे भारत में जाकर के कहीं पर भी रहने, बसने, काम करने की स्वतंत्रता है। अब ऐसे में आप किसी एक जगह पर जाकर के काम करने जा रहे हो और वहां पर कोई पर्सन, कोई व्यक्ति आपको आकर के बोले कि भाई तू यहां पर कैसे आ गया, तू तो उस राज्य का था, तू तो उस क्षेत्र का था, है ना, तेरा यहां पर रहने का कोई काम नहीं, यहां पर वही रहेगा जो हम है, तू निकल यहां से भाग। तो ऐसे में सामने वाले व्यक्ति के मन में भी क्या आएगा, घृणा का भाव उत्पन्न होगा, दोनों एक दूसरे से नफरत करने लगेंगे, झगड़ा होगा, लड़ाई झगड़ा होगा, वो एकता के साथ, एकता की जो भावना थी वो समाप्त होती चली जाएगी। तो ये क्षेत्रवाद की जो प्रवृत्ति है भारत के अंदर, ये बहुत तेज गति से बढ़ने लगी और इसके अंदर राजनीति ने बहुत भूमिका निभाई। राजनीति कैसे, जैसे कई सारे ऐसे क्षेत्र, राजनीति पर जाने से पहले कई सारे ऐसे क्षेत्र देख लेते हैं, जैसे खालिस्तान। आप देखोगे पंजाब के अंदर डिमांड करते हैं कि खालिस्तान एक नाम से अपना एक अलग राज्य होना चाहिए, एक अलग क्षेत्र ये हमारा ही होना चाहिए, इस तरीके की डिमांड। ठीक, भारत के अंदर अगर हम और भी चीजों की अगर बात करें तो एक मिनट रुकिए, पहले तो इस मैप को यहां से वो कर देता हूं, नहीं तो इस पे भी कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगी कोई ना कोई। तो कई अलग अलग राज्यों की मांग, जैसे वो अलग अलग राज्यों की मांग करना कोई बुरी बात नहीं है, ठीक है, कि भाई विकास के दृष्टिकोण से अगर किसी को चाहिए कि भाई इस राज्य का विभाजन किया जाए, वहां पर डेवलपमेंट होगा, तो उसमें कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन दिक्कत क्या है ना कि भारत के अंदर कि राज्यों की अलग होने की डिमांड जो है वो उसके अंदर पीछे ना पीछे, उसके पीछे कहीं ना कहीं संकीर्ण भावनाएं भी छुपी रहती हैं। वो अलग तरीके से डिमांड करेंगे कि भाई हमारा एक अलग से एक आ, ऐसा राज्य बनाया जाए जिसमें केवल एक ही भाषा के लोग रहते हों या एक ही समुदाय टाइप के लोग रहते हों, इनके लिए एक अलग चीजें कर दी जाए, है ना। कुछ केंद्र शासित प्रदेश हैं वो वो भी अपनी अलग से डिमांड करते हैं कि हमें भी पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया जाना चाहिए। वो कहते हैं कि हमारी तो स्टेटस, हमारा क्षेत्र, हमारा एक विशेष दर्जा है, तो ऐसे में हम इतने सक्षम हैं कि हमें पूरा राज्य का दर्जा मिल जाए। जैसे आप दिल्ली में आप देखोगे कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिए जाने की मांग कई बार की जाती है, लेकिन वो अलग बात है कि दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं दिया जा सकता क्योंकि राष्ट्रीय राजधानी है, और राष्ट्रीय राजधानी होने के नाते देश के जितने भी प्रमुख प्रमुख ऑफिस हैं, संस्थान हैं, वो दिल्ली में है। अब ऐसे में अगर उसको केंद्र के अधीन नहीं रखा जाएगा तो उन संस्थानों की सुरक्षा और उनके साथ वहां की कार्य प्रणाली में, कार्य पद्धति में बहुत सारी बाधाएं, दिक्कतें आ जाएंगी। इसीलिए वहां पर पूर्ण राज्य का दर्जा उसको नहीं दिया जाता है। लेकिन कुछ स्वायत्तता जरूर दिल्ली की जो सरकार है उसको दे दी जाती है। इसी चीज को लेकर के आपस में टकराव होता रहता है, राजनीति इसमें थोड़ा सा इन्वॉल्व रहती है, ठीक है। अब इसके साथ साथ कुछ ऐसे संगठन है ना जो क्षेत्रीय उद्देश्य के लिए बन जाते हैं और जो आतंकी गतिविधियों की वकालत करने लगते हैं, ये सबसे बड़ा खतरा है। आप देखोगे भारत में अलग-अलग तरीके के दल बन जाते हैं। मैं नाम नहीं लूंगा भाई, नाम लेना बड़ा खतरनाक है, नाम ले दिया तो मतलब दिक्कत ही है भाई, आप समझ जाना बस। अलग-अलग पार्टियां, कई सारे ऐसे पार्टियां हैं, कई सारे ऐसे दल हैं, कई सारी ऐसी पता नहीं कौन-कौन सी सेनाएं हैं, वो क्षेत्र विशेष के नाम से बना दी जाती हैं और उनका मुख्य उद्देश्य रहता है कि भाई केवल हमारे क्षेत्र के लोग, केवल हमारे क्षेत्र के लोगों के लिए ही कार्य, रोजगार। इसमें कोई बुराई नहीं है अपने क्षेत्र के लोगों के विकास के लिए डिमांड करना, उनके लिए रोजगार की डिमांड करना, लेकिन अपने क्षेत्र के विकास के लिए दूसरे लोगों के साथ घृणा का भाव करना, उनके साथ हिंसा करना, उनके साथ मारपीट करना, उनको वहां से बाहर निकालने के लिए, भगाने के लिए, खदेड़ने की बात कहना, उनको अपने से निम्नतर कहना, ये चीज गलत है। अपने लिए डिमांड करो, अपने रोजगार के अवसर बनाओ, लेकिन दूसरों को नीचा ना दिखाते हुए, दूसरों के साथ घृणा का भाव ना करते हुए, तो ठीक है। लेकिन आजकल जिस तरीके के संगठन भारत में, कई सारी राजनीतिक पार्टियां भी इस तरीके की हैं, इस तरीके के संगठन हैं जो इस तरीके से क्षेत्रवाद को बढ़ावा देते हैं, तो वो हमारी राष्ट्रीय एकता को बहुत सारी गड़बड़ है, बहुत सारी दिक्कत प्रदान करती हैं। अब इसके साथ साथ एक और चीज है कि, एक मिनट रुकिए, जैसे ये यहां पर बता रहे हैं कि स्थानीय लोगों की सरकारी पदों, निजी नौकरियों, आज्ञा पत्रों, अन्य में प्राथमिकता की वकालत। एक ये भी चीज है भारत के अंदर कि आजकल इस तरीके की डिमांड उठने लगी है कि जिस राज्य में जो लोग रहते हैं वो कहते हैं कि भाई ये हमारे राज्य के, तो हमारे राज्य के लोगों को ही नौकरियां मिलनी चाहिए, बाहरी लोगों को नहीं मिलनी चाहिए।
ये सारी की सारी चीजें वैसे गलत हैं, क्योंकि संविधान सबको कहीं पर भी जाकर के कार्य करने की अनुमति देता है। ठीक है, तो ये सारी की सारी दिक्कतें आती हैं। एक और चीज है जिसको हम बोलते हैं सांप्रदायिकता। ये एक भारत की राष्ट्रीय एकता को एक और बहुत बड़ा खतरा है। क्यों बहुत बड़ा खतरा है इसका समझिए। सबसे पहले तो सांप्रदायिकता का अर्थ समझिए। आप ये पिक्चर देखेंगे तो इस पिक्चर में आपको एक अच्छा खासा आइडिया मिल गया होगा कि दो अलग-अलग समुदाय हैं, वो दोनों अपने को एक दूसरे से समझ, अलग समझते हैं और एक दूसरे के खिलाफ कट्टर भावना ये रखते हैं। सांप्रदायिकता का अर्थ मतलब किसी व्यक्ति द्वारा धार्मिक समुदाय के प्रति प्रेम को राष्ट्र पर प्राथमिकता देना, ठीक है, तथा किसी भी अन्य धार्मिक समुदाय के हितों की कीमत पर अपने सांप्रदायिक हितों को बढ़ावा देना। तो वो एक इंडियन होने के नाते, एक भारतीय होने के नाते हमें सबसे पहले जिस चीज को अपनाना चाहिए वो एक भारतीय इंडियननेस, भारतीयता को अपनाने की आवश्यकता है, इंडिया को सबसे ऊपर रखने की आवश्यकता है। लेकिन भारत में समय के साथ साथ जैसे जैसे राजनीति बहुत तेज गति से बढ़ने लगी, जिस तरीके का प्रतिस्पर्धा वहां पर गलाकाट प्रतिस्पर्धा देखने को मिलती है, उसी के साथ साथ धर्म के आधार पर एक दूसरे के खिलाफ टकराव, भेदभाव और एक दूसरे के खिलाफ घृणा का भाव रखने वाली चीजें भी बढ़ाती हुई देखने लगी। इसमें बहुत सारे धार्मिक समुदाय हैं। अब यहां पर धार्मिक समुदाय का मतलब यह मत समझ लेना कि धार्मिक समुदाय का मतलब कोई एक विशेष धर्म के सारे लोग उसमें शामिल, शामिल हैं। अलग-अलग गठन गुट बने रहते हैं, अलग-अलग संगठन बने रहते हैं अलग-अलग समुदायों के अंदर। तो मैक्सिमम लोग, अधिकतर लोग जो आम लोग हैं उनको तो इन चीजों से मतलब ही नहीं होता, वो तो अपना रोजमर्रा की जिंदगी में जी रहे होते हैं, काम करते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं। उनको पता है कि हम एक साथ मिलजुल करके रहेंगे, काम करेंगे, मेहनत करेंगे तो आगे बढ़ते रहेंगे। मुख्य मुद्दा दिक्कत तब आ जाती है जब इनके जो ठेकेदार आ जाते हैं ना, जो धर्म के ठेकेदार, धर्म के ठेकेदार जानते हैं आप, अलग-अलग धर्म के ठेकेदार मिलेंगे आपको। भारत में धर्म का बड़ा बिजनेस किया जाता है, हर धर्म का कोई ना कोई बड़े-बड़े अलग-अलग अलग-अलग क्षेत्र में ठेकेदार बने रहेंगे जिन्होंने ठेका ले रखा होता है अपने क्षेत्र में धर्म की रक्षा करने का। वो क्या कहेंगे कि हम, हम हमारे धर्म के रक्षक हैं, हम इस धर्म के लिए मतलब जान दे देंगे, हमारे धर्म के खिलाफ कोई बोलेगा तो हम ये कर देंगे, वो कर देंगे। इस तरीके के लोग जो अतिवादी किस्म के लोग हैं, उन लोगों से देश को खतरा है। असली सांप्रदायिकता जो फैलाते हैं वो वही लोग फैलाते हैं, आम लोगों का इतना कोई लेना देना इन चीजों से नहीं होता है। ठीक है, अब अगर हम बात करते हैं भारत के अंदर आ, ये सांप्रदायिकता की भावना कहां से उत्पन्न हुई, किस तरीके से आई, तो इसको बड़े ध्यान से समझना। देखिए 1909 का एक एक्ट आता है, 1909, जिसको आप मार्ले मिंटो एक्ट बोलते हैं। उस मार्ले मिंटो एक्ट ने भारत के अंदर सांप्रदायिक राजनीति को जन्म दिया। हालांकि उससे पहले मुस्लिम लीग का गठन भी हो चुका था, लेकिन तब तक चीजें इतनी ज्यादा बिगड़ी नहीं थी। लेकिन अंग्रेज लोग, उनको यह समझ में आ गया था, क्योंकि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी ना, 1857 की क्रांति, समझिए, वो भारतीय एकता का प्रतीक थी कि किस तरीके से सभी भारतीयों ने एकजुट होकर के अंग्रेजों के खिलाफ झंडा बुलंद किया।
और वो तो हमने अंग्रेजों के छक्के छुड़ा दिए थे, उनके तो तोते से उड़ गए थे, उनके अपनी जान बचानी भारी हो गई थी। वो तो कुछ ऐसी चीजें हुई कि कुछ गद्दारों की वजह से या कुछ सही तरीके से सामंजस्य ना होने के कारण अंग्रेज लोग अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबा गए। लेकिन इससे उनको, अंग्रेजों को एक सीख मिली। अंग्रेजों को सीख ये मिली कि यार इंडिया को हम जितना कमजोर समझते हैं उतना कमजोर है नहीं भारत। भारत में जिस तरीके से लोग अपने देश के लिए, राष्ट्र प्रेम के लिए एकजुट हो जाते हैं, ये भावना एकदम अलग किस्म की भावना है। भविष्य में ऐसी घटना फिर से हो सकती है। अब इसको रोकने के लिए क्या किया जाए? तो धीरे धीरे सोच रहे थे, सोच रहे थे, फिर उनके माइंड में, दिमाग में एक बहुत खतरनाक किस्म की नीति आई, एक पॉलिसी आई जिसको उन्होंने नाम दिया डिवाइड एंड रूल, जिसको बोलते हैं फूट डालो और शासन करो। ठीक है, फूट डालो और शासन करो। अब फूट कैसे डालें? अब ये कोई एकता कपूर की फिल्म का सीरियल वाले वो तो है नहीं कि एकता कपूर के जो सीरियल टीवी पर चलते हैं उसमें फूट डालने के लिए कोई अलग अलग किस्म के लोग आ जाते हैं ना। कभी सास को विलन बना देते हैं, कभी ननद को विलन बना देते हैं, कभी बहू को विलन बना देते हैं, है ना। दो रिश्ते होते हैं अच्छे से, बाप माँ बेटे के रिश्ते को तोड़ने के लिए अलग से फूट डालने के लिए साजिश रचाई जाती है। इशारों इशारों में देखते हैं आप वहां पर एकता कपूर के सीरियल्स में इशारों में काम हो जाता है, उनको करना नहीं पड़ता, एक्टिंग इशारों से ही, अंदर उनके मन के अंदर क्या बात कर रहे हैं वो आवाज में सुना दिए जाते हैं, ऐसे इशारे कर रहे होंगे। हम्म, अब बताती हूं इसको, आज इसके दूध में जहर मिलाऊंगी, हाँ, यूं यूं करके। <laughs> तो या इस तरीके की चीजें। तो अब अंग्रेजों के पास इसी तरीके से फूट डालने वाला कोई करना था कि उनका घर, जैसे घर के अंदर फूट डल जाती है तो आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, एकजुट नहीं हो पाते, आपसी समस्याओं में घिरे रहते हैं। तो अंग्रेजों को भी चाहिए था कि भारत में भी कैसे फूट डालें। तो उनको समझ में आया कि जो इंडिया की विविधता है यार, इंडिया में तो इतनी डाइवर्सिटी है, जो डाइवर्सिटी, विविधता, धर्म, जाति, हर किसी के अनुसार, तो क्यों ना इस विविधता को ही हम नकारात्मक रूप से उभारें। और उन्होंने देखा कि भारत में दो बहुत बड़े समुदाय हैं, एक हिंदू और एक मुस्लिम। दोनों के रीति रिवाज अलग हैं, है ना, और दोनों के परंपराएं, वो सारी चीजें अलग हैं। ये बड़े प्यार मोहब्बत से रह रहे हैं, लेकिन अगर ये ऐसे ही एकजुट रहे तो अंग्रेजों को वहां से देश छोड़ करके जाना पड़ेगा। हम इन्हीं में फूट डाल देते हैं। अब इनमें फूट कैसे डालोगे? फूट तभी डलेगी जब उनमें अपनी स्वतंत्र खुद की पहचान बनाने की इच्छा डाल दी जाए, उनको बता दिया जाए, उनको समझाया जाए कि भाई तुम अलग हो, तुम दूसरे जैसे नहीं हो, तुम्हारा समुदाय अलग है, तुम्हारा व्यक्तित्व अलग है, एक साथ नहीं रह सकते। अगर एक साथ रहोगे तो दबे जाओगे, कुचल दिए जाओगे, तुम्हारे अधिकारों का हनन हो जाएगा। इसीलिए 1909 के अधिनियम में, मार्ले मिंटो अधिनियम में सांप्रदायिक आधार पर निर्वाचन व्यवस्था प्रारंभ की गई, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं सांप्रदायिक, सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था, ठीक है। अब सांप्रदायिक निर्वाचन व्यवस्था क्या थी इसको समझिए। इन्होंने देखा कि भारत के अंदर मुस्लिम जनसंख्या काफी है, हिंदू जनसंख्या काफी है, लेकिन हिंदुओं के मुकाबले मुस्लिम जनसंख्या थोड़ी कम है। तो उन्होंने उसको टारगेट किया, अंग्रेजों ने टारगेट किया सबसे पहले, और टारगेट करते हुए 1909 के अधिनियम में यह व्यवस्था कर दी कि मुस्लिम समुदाय के व्यक्ति केवल मुस्लिम कैंडिडेट को ही वोट डालेंगे और हिंदू समुदाय के व्यक्ति केवल हिंदू समुदाय के व्यक्ति को वोट डालेंगे। यानी कि एक दूसरे को वोट नहीं डाल सकते, इनके धर्म के आधार पर वोट डालना पड़ेगा। अब जब इस तरीके की चीजें हो गई तो स्वाभाविक सी बात है सब में एक दूसरे से अलगाव की भावना आएगी। उनको लगेगा यार हमारा तो समुदाय अलग होने के कारण ही हमारा अस्तित्व है, हमारे लोग जितने ज्यादा होंगे जनसंख्या और राजनीति में उतना हमें फायदा मिलेगा। तो इन्होंने बीज बो दिया भारतीयों के अंदर, फूट डालो शासन करो की नीति के तहत सांप्रदायिकता का बीज 1909 के अधिनियम में इन्होंने डाल दिया। अब यहां से हिंदू मुस्लिम वैमनस्य थोड़ा थोड़ा बढ़ने लगा। अब चीजें हो ही रही थी तो अंग्रेजों ने सोचा, दिमाग लगाया, कहा यार मजे नहीं आए, हिंदू मुस्लिम अलग निर्वाचन व्यवस्था कर दी, फिर भी भारत में एकता की भावना, एकता की बयार बह रही है, फिर भी आपस में लड़ नहीं रहे, फिर भी कुछ और करना पड़ेगा, कुछ और खतरनाक तड़का डालना पड़ेगा। तो ऐसे में फिर आता है 1919 का अधिनियम, 1909 का एक्ट आता है। अब 1909 का एक्ट आता है तो इसके अंदर वो टारगेट कर लेते हैं अलग-अलग सभी समुदायों को, और इसके अंदर वो बोलते हैं 1919, सॉरी 1909 लिख दिया, 1919 का अधिनियम आता है। 1919 के अधिनियम में वो देखते हैं, बोलते हैं कि भाई भारत में केवल हिंदू मुस्लिम ही थोड़ी हैं, भारत में तो सिख भी हैं, ईसाई भी हैं, और ईसाई भी दो तरीके के हैं, एक यूरोपियन क्रिश्चियन है और एक इंडियन क्रिश्चियन है, ठीक, इसके साथ साथ और भी अलग-अलग समुदाय हैं। तो इन्होंने 1919 के अधिनियम में बाकी के सारे धर्मों के आधार पर, समुदायों के आधार पर निर्वाचन क्षेत्र निर्धारित कर दिए और बोला कि सिख सिखों को वोट देंगे, ईसाई ईसाइयों को वोट देंगे, मुस्लिम मुस्लिमों को देंगे, हिंदू हिंदुओं को देंगे। तो बाकी सारे समुदायों के साथ भी इन्होंने आपस में अलगाववाद की एक पहचान जगानी शुरू कर दी। उनको यह दिखाया, बाकायदा अंग्रेजों ने बोला कि भारत के अंदर European Christian, Indian Christian, Sikh या और कई सारे समुदाय, इनकी संख्या बड़ी कम है। अब ऐसे में इनको अगर अलग से प्रतिनिधित्व नहीं दिया जाएगा तो जो बहुसंख्या वाले लोग हैं वो इनका दमन कर लेंगे, अत्याचार कर लेंगे। ये बात यहां तक अगर आप देखोगे, अगर इसको सही नजरिए से देखोगे तो इसकी संभावना होती है। बहुसंख्या जहां होती है वो अल्पसंख्यक के साथ गलत व्यवहार करने की संभावनाएं बनी रहती हैं। लेकिन अंग्रेजों ने यह पेश किया, उसके पीछे उनका उद्देश्य यह नहीं था कि वो सबको बराबर प्रतिनिधित्व देना चाह रहे हैं, उनके अधिकारों को बचाना चाह रहे हैं। इसके पीछे अंग्रेजों की वास्तविक भावना जो छिपी हुई थी वो ये छिपी हुई थी कि इन सबको आपस में एक दूसरे से अलग कर दो, आपस में ही लड़ते रह जाएंगे, कोई परेशानी नहीं होगी, है ना। और अंग्रेज ऐस करेगा, मजा करेगा, कोई भी एकजुट होकर के विरोध नहीं कर पाएंगे। तो अलग-अलग धर्म के आधार पर हो गए। अब यहां तक ही नहीं माने, वो 1935 के अधिनियम तक गए और यहां पर जाकर के उनको समझ में आया एक चीज अंग्रेजों को और, कि यार हमने हिंदू मुस्लिम कर दिए, सिख कर दिए, ईसाई कर दिए, जैन पारसी सब कर दिए, लेकिन इतने में भी समाज टूटा नहीं है। इनकी एकता को तोड़ना है ना, तो एक सबसे बड़ी चीज है भारत के समाज में जाति, कास्ट। तो जाति के आधार पर तोड़ो, और खास करके हिंदू समुदाय को उसने टारगेट कर लिया कि यार हिंदुओं में बहुत सारी जातियां हैं और काम भी विभाजित है। अब ऐसे में इनकी जातियों की अलग पहचान कर दो, इनके आपस में लड़ा दो, ताकि ये एकजुट हो ही ना पाए, सबसे बड़ा समुदाय। तो उन्होंने कोशिश की अलग-अलग जातियों को भी अलग-अलग निर्वाचन के आधार पर प्रतिनिधित्व देने की, लेकिन वो तो भला हो डॉक्टर बी आर अंबेडकर और महात्मा गांधी और पूना पैक्ट और इन सब के माध्यम से वो अलग निर्वाचन क्षेत्र ना बन करके उनको एक अलग से आरक्षण, एक सीटें उनके लिए रिजर्व कर दी गई और उनके लिए इस तरीके का प्रावधान नहीं हुआ कि इस जाति के लोग केवल इसी जाति को देंगे, बी नाम की जाति केवल बी नाम की जाति को देगी वोट, सी नाम की जाति केवल सी नाम की जाति को वोट देगी। अगर ये हो जाता तो बहुत खतरनाक माहौल वहां पर हो जाता। लेकिन ये सारी चीजें ऐसी रही जिसके कारण भारत में सांप्रदायिकता का उदय हुआ। ठीक है, तो संप्रदाय के आधार पर, धर्म के आधार पर लोग एक दूसरे से अलगाव रखने की कोशिश करने लगे और ये समस्या उत्पन्न करने वाले अंग्रेज थे जिनको बाद में भुनाया गया हमारे राजनेताओं के द्वारा। ठीक है, सांप्रदायिकता को धर्म के राजनीतिकरण से खूब बढ़ावा मिलता है। अब इसमें क्या क्या है समझना। धर्म के आधार पर राजनीतिक दलों का गठन हुआ भारत में, हमने संविधान बनाया, संविधान बना करके हमने सबको बहुत अच्छे अधिकार दिए, एकता के सूत्र में पिरोने की कोशिश की।
लेकिन समय के साथ साथ कुछ संकीर्ण किस्म के लोगों ने यह महसूस किया कि यार अगर हमें आगे बढ़ना है ना, हमें अगर विकास करना है, तो वो तभी हो पाएगा जब हम कुछ अलग हट करके काम करेंगे। अगर हम वही एकजुट होकर के एकता वाले नारे पे चलेंगे तो बाकी आम लोगों के लिए तो भला हो जाएगा, लेकिन हमारे क्या होगा? हम तो सत्ता में आना चाहते हैं, सत्ता में आना है, पावरफुल बनना है, नेता बनना है, लीडर बनना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? ठेकेदार बनना पड़ेगा, ठेकेदार। फिर वहां से शुरू होता है ठेकेदारी बनने की प्रथा का परंपरा। ये वैसी वाली ठेकेदारी नहीं है जो आपको काम करने के लिए ठेका दिया जाता है, ये बनते धर्म के ठेकेदार। दुनिया के सबसे, भारत के लिए सबसे बड़ा खतरा जो है वो यही ठेकेदार किस्म के लोग हैं। अब वो लोग क्या करने लगे, अपने धर्म, अपने समुदाय में जाकर के इस तरीके की बातचीत, भाषा प्रयोग करने लगे, भड़काने लगे कि देखो अगर हमारे धर्म के लोग एकजुट नहीं हुए तो दूसरे धर्म वाले लोग हम पर कब्जा कर लेंगे, हमें मार देंगे, भगा देंगे, वगैरह वगैरह। शांत जो आपकी जो भावनाएं थी, सेंटिमेंट्स थी, उन सेंटिमेंट्स को भड़काने का काम वो लोग करने लगे। अब आम इंसान है, आम इंसान में एक दिक्कत ये भी है कि इमोशनल है हम इंडियंस, है ना, भावुक बहुत है, भावुकता का वो है, कहते हैं ना पिघल जाता है इंसान। वैसे तो बड़े सख्त लोंडे हैं, लेकिन अभी मैं पिघल गया। वो एक है एक कॉमेडियन, उनका उस ये डायलॉग होता है ना, वैसे देखोगे तो लड़के लोग भी बड़े स्टाइल में टसन बना करके हीरो बनकर घूम रहे होते हैं और दिखाएंगे ये कूल ड्यूड टाइप से, और लेकिन जैसे ही कोई सामने से कोई निकलती है लड़की, सुंदर सी लड़की, है ना, वैसे तो हो सकता है ना देखे, लेकिन अगर वो आकर के प्यार से आकर के बोल भी ले हेलो, है ना, तो दिल के अंदर से ऐसे निकल जाता है सारा ड्यूडनेस एटीट्यूड गायब हो जाता है। फिर कहता है हाँ हेलो, इस तरीके से फिर वो पिघल जाते हैं, इमोशंस में आ जाते हैं, भावनाएं बहुत जल्दी आ जाती है ना। कमेंट बॉक्स में भी जैसे आप सब लोगों की भावनाएं बहुत जल्दी आ जाती है। किसी ने नकली प्रोफाइल बना रखी है लड़की के नाम से, और वहां पर कोई लड़का अच्छा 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 खासा भला पढ़ाई कर रहा है, कमेंट में सवालों का जवाब दे रहा है, और किसी ने नकली लड़की के नाम से प्रोफाइल बना करके उस लड़के को बोल दिया हेलो जानू, भाई वो लड़का पिघल जाता है ऐसे तुरंत, और वो उसके ऐसे फिर दोनों चैट में लग जाते हैं एक दूसरे के, जैसे कितने जन्म जन्मांतर के साथी रहे हो, है ना। तो वो आपका इमोशंस था, उन इमोशंस का <laughs> साथ खेला जाता था। यहां पर जैसे चैट बॉक्स में भी खेल लिया जाता है, तो ऐसे ही यहां पर भी राजनीतिक, कई सारे राजनीतिक पार्टियां आपके धार्मिक सेंटिमेंट्स, आपके जो धर्म के प्रति आपकी जो श्रद्धा है, लगाव, उसके साथ खेलती हैं। वो अपने आप को ठेकेदार बना लेते हैं धर्म का, बोलते हैं हम धर्म के रक्षक हैं, हम इस धर्म के रक्षक, हम उस धर्म के रक्षक, हम हमारे धर्म को बढ़ाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। लेकिन आपने एक चीज सोची है, एक बड़े ध्यान से समझना मेरे दोस्त, ये जितने भी धर्म के ठेकेदार हैं जो बोलते हैं, क्या आपकी जिंदगी में उन्होंने कुछ किया?
क्या जब आपको परेशानी थी तब वो लोग आपके पास आए मदद करने? जब आप दुख में थे तो उस समय आपके हो सकता है कि पड़ोस में रहने वाले किसी दूसरे समुदाय के व्यक्ति ने आपकी मदद की हो, आपको एंबुलेंस की जरूरत हो, गाड़ी की जरूरत हो, आपके घर में आग लगी हो, तो बुझाने के लिए और मदद करने के लिए उसके बाद कौन आए? ये धर्म के ठेकेदार थोड़ी आए। हो सकता है कि आप एक रास्ते पे, सड़क पर किसी का एक्सीडेंट हुआ हो तो वहां पर कोई भी रास्ता चलता आम इंसान आपको जन हॉस्पिटल तक पहुंचा दे, आपकी जिंदगी बचा दे। वो ये थोड़ी देखता कि तुम किस धर्म के हो। क्या वो ठेकेदार जो धर्म के ठेकेदार बनते वो आए आपको बचाने के लिए? नहीं आते, कभी भी नहीं आते। जब भी आप दुखी हो गए, मुसीबत में हो गए, नहीं आएंगे। वो कब आएंगे? जब इनको वोट चाहिए होंगे, जब इनको सत्ता में आना होगा, तब आकर के बोलेंगे कि हम तो ये धर्म के हैं, हम वो धर्म के हैं, तू हमारे धर्म का तो तू हमें वोट दे, दूसरे को दे ही नहीं सकता। और बहुत सारी जगह पर सेंटिमेंट्स लोग ऐसे होते हैं कि वो सेंटिमेंट्स में भड़क जाते हैं, उनको लगता है कि अरे हाँ यार ऐसा है, तो वो ये चीज भूल जाते हैं कि जब वो उस समय परेशान थे, दिक्कत में थे, तो उनके दोस्तों ने, दूसरे समुदाय, अपने समुदाय, आसपास रहने वाले लोगों ने मदद की, इन ठेकेदारों ने मदद नहीं की। तो ये धर्म के आधार पर राजनीतिक दलों का जो गठन हुआ, ये भारत के लिए बहुत दिक्कत, भारत की एकता को बहुत सारा समस्या उत्पन्न करता है। और जो ये सांप्रदायिक दंगे, जैसे कि हिंदू मुस्लिम सांप्रदायिक हिंसा होती है, इसके अंदर भी सबसे प्रमुख भूमिका जो है वो यही लोग निभाते हैं। आप देखना जितने भी दंगे होते हैं भारत के अंदर, अगर आप रियलिटी में जांचोगे ना, तो आम व्यक्ति को एक दूसरे के साथ घृणा करके कुछ मिलना नहीं है, और ना ही वो करते हैं, बड़े प्यार मोहब्बत से अच्छे से रहते हैं। मैं तो जिस तरीके से रह करके पल बढ़ करके आया हूं, हर समुदाय के साथ रहता हुआ बढ़ता हुआ, तो एक जैसे ही है सभी, थोड़ा तरीका अलग है लेकिन है एक ही जैसे, कुछ अलग नहीं है। लेकिन आप देखना कि कई बार इलेक्शन में अपना फायदा कराने के लिए, चुनावों में अपना फायदा कराने के लिए लोग बड़े ही सोची समझी साजिश के तहत इस तरीके के दंगे करवाते हैं। किसी एक क्षेत्र में एक छोटा सा मुद्दा आएगा, उस छोटे से मुद्दे को बड़ा बनाने के लिए फिर वो सब लोग लग जाएंगे और फिर आपस में एक दूसरे के बीच में टकराव हो जाएगा, है ना। और कई बार ऐसे नेता लोग ही इस तरीके की भड़कान, भड़काऊ बयानबाजी करते हैं जिससे दंगे हो जाते हैं। कई सारे नेता ऐसे में गिरफ्तार भी हुए। अभी एक करंट का अगर मैं आपको एग्जांपल लूं, अभी कर्नाटक में जो मामला चल रहा है, हिजाब वाला मामला, तो वो एक ऐसा मामला है जिसके अंदर जिस जैसे जैसे राजनीति चलती चली जाएगी, आपस में समुदायों के बीच में घृणा बढ़ती हुई चली जाएगी। लेकिन भारत के संविधान के नजरिए से देखो और संविधान के अनुसार चलो तो वो सारी की सारी चीजों को एक सही तरीके से, सही ढर्रे से संयमित किया जा सकता है। इसके लिए मैं एक बाइलिंगुअल क्लास में आर्टिकल 25 से 28 तक की एक क्लास रिकॉर्ड कर रहा हूं, वो आएगी, उसमें आप देखना, उसमें हिजाब वाले इस मामले को भी बहुत डिटेल से मैंने समझाया कि कैसे इसका समाधान हो सकता है, क्या चीजें की जा सकती हैं। लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूं कि ये जो धर्म के आधार पर जो राजनीतिक दल हैं, अब वो उस बात, ऐसे मामले को मुद्दा बना रखा है एक दूसरे के खिलाफ, खतरनाक किस्म का मुद्दा बना रखा है, और इसमें पाकिस्तान भी कूद पड़ा है, है ना। वो आकर के फिर भारत के अंदर भारत के खिलाफ बातें बोल रहे हैं और उसको इस तरीके की चीजें हो रही हैं, है ना। तो ये ऐसी प्रवृत्तियां हैं जिसमें राजनीतिक रोटियां सेकने से रोकना होगा। कोर्ट ने जो फैसला दिया वो बहुत अच्छा फैसला दिया, उसके अनुसार चलना होगा, ठीक है। इन राजनीतिक दलों से आपको बच करके रहना है। अब एक और चीज समझाता हूं मैं आपको, धार्मिक अगर बात करते हैं ना जब संप्रदाय की, तो भारत के अंदर जो राजनीति है वो किस तरीके से खेलती है इसको समझना। अगर हम चुनाव होते हैं, राजनीति प्लस धर्म किस तरीके से कार्य करता है। चुनावों में आपको मैं एक एग्जाम्पल देता हूं। हर पार्टी का अपना अपना एक धार्मिक वोट बैंक बना रहता है। जब इलेक्शन होंगे तब इलेक्शन के टाइम आप टीवी चैनल खोलना कोई सा भी, वो टीवी चैनल खोलोगे ना मेरे दोस्त, तो वहां पर कौन बैठे मिलेंगे? इलेक्शन के टाइम अलग-अलग पार्टियों के लोग होते हैं, वो तो आपस में बातचीत करते ही हैं, लेकिन आप वहां पर देखना, वहां पर कोई एक हिंदू पुजारी भी मिलेगा, कोई क्रिश्चियन पादरी भी मिलेगा, कोई मुस्लिम वहां पर जो होते हैं उनके जो धर्म के प्रमुख लोग हैं वो वहां पर मिलेगा, ठीक है। तो ये सारे के सारे लोग वहां पर बैठे हुए मिलेंगे, अलग-अलग धर्म के अलग-अलग समुदायों के जो प्रमुख प्रमुख लोग हैं। कोई मदरसे का अध्यक्ष होगा, कोई एक अखाड़ा चला रहा होगा, कोई अपना यहां पर एक संगठन चला रहा होगा, कोई एक धार्मिक किसी संस्था का अध्यक्ष होगा, वो सारे लोग वहां पर बैठे रहेंगे और वो लोग फिर मुद्दे पर डिस्कशन करेंगे इलेक्शन के टाइम। और फिर वो लोग अपील करते हैं जनता से कि देखो भाई हमारी, हमारा समर्थन तो है इस पार्टी के साथ, क्योंकि ये पार्टी हमारे धर्म के साथ जुड़ी हुई है, हमारे धर्म के उसको रोक। दूसरा बोलेगा ये हमारे धर्म के साथ है, तीसरा बोलेगा ये हमारे धर्म की पार्टी, हम इसको वो बोलेंगे। तो सोचिए जो पर्सन जिनका काम धर्म का प्रचार प्रसार करना, उसकी अच्छी चीजों को लोगों तक पहुंचाना होता है, वो लोग टीवी चैनल पर आकर के पार्टियों का प्रचार कर रहे होते हैं कि देखो भाई इस पार्टी का हमारे साथ संबंध है, इसको वोट दो। सच्चे इस धर्म के मानने वाले हो तो तुम्हारा वोट इसी पार्टी को जाना चाहिए। मतलब इस तरीके से डराएंगे। और हम है ना इंडियंस में थोड़ा सा ऐसी अविश्वासी चीजों से बहुत जल्दी डरने वाली प्रवृत्ति भी देखने को मिलती है। वो बोलेगा एक कोई बहुत बड़ा सा किस्म का कोई धर्म का ठेकेदार आएगा, टीवी पे बैठ करके बोल देगा अगर सच्चे इस धर्म के अनुयायी हो तो पार्टी इसी पार्टी को वोट देना, नहीं तो धिक्कार है तुम पे, तुम्हें माफ नहीं करेगा ऊपर वाला, तुम्हारे घर में ये हो जाएगा वो हो जाएगा। भाई फिर लोग डर जाते हैं यार इतना बड़ा ठेकेदार धर्म का वो आकर के यहां पर बोल रहा है कि इस धर्म के हो तो इसी धर्म की पार्टी को वोट देना पड़ेगा, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। फिर लोग ना वो सेंटिमेंट्स का यूज किया जाता है। इसका एक बड़ा सबसे अच्छा एग्जांपल मैं आपको समझाता हूं कि कई बार आप देखना कि इलेक्शन के टाइम अलग-अलग धार्मिक जो धर्म के या ठेकेदार जिनको कहते हैं, कई लोग तो फतवे भी जारी कर देते हैं कि भाई इस क्षेत्र के लोग केवल इसी पार्टी को वोट देंगे, ये फतवा जारी है, नहीं तो फलाना फलाना आपके साथ कार्रवाई की जाएगी। एक सीरीज है, उस सीरीज को देखना जिसका नाम है आश्रम। बहुत बेहतरीन सीरीज है, इसको देखिएगा, आश्रम नाम से। बॉबी देओल की सीरीज है और बहुत अच्छी, उसमें रियलिस्टिक चीजें भी हैं, भारत के समाज की जो बुराइयां हैं उसको भी बहुत अच्छे से दिखाया गया है। उसमें कहानी है जप नाम जप नाम, बाबा जाने सबके मन की बात, है ना, बाबा की शरण में आओ सबका कल्याण होगा। <laughs> और वो बाबा कौन होता है, एक अपने जमाने में कौन होता था, एक क्रिमिनल होता था और वो बाद में क्राइम से, पुलिस से बचने के लिए वो बन जाता है। आश्रम फिल्म की कहानी बता रहा हूं मैं, आश्रम सीरीज की कहानी बता रहा हूं, ऐसा मत समझ लेना कि मैं सबके लिए बोल रहा हूं, किसी के लिए नहीं। कुछ ऐसे लोग, इस तरीके की प्रवृत्ति के लोग जो धर्म का नाम खराब करते हैं, जो हजारों लाखों अच्छे साधु संतों का नाम खराब करते हैं, इस तरीके के लोगों की बात कर रहा हूं, जैसा कि आश्रम सीरीज में आपको दिखाया गया था, है ना। अब वो देखोगे तो आपको उसमें पता चलेगा कि कैसे अलग-अलग राजनीतिक पार्टी, क्योंकि लोग भक्त होते हैं, है ना, लोग अपने दुखों से इतने सताए हुए हैं कि अगर उनको कोई इस तरीके का व्यक्ति अलग-अलग तरीके से कोई उनको चमत्कारिक चीजें बताने लग जाए कि ये कर लो तो ये हो जाएगा, तो लोग मानने लग जाते हैं। सोचो भारत में तो लोग ऐसे लोगों के भी अनुयायी हो जाते हैं जो कहते हैं कि गोलगप्पा खा लो तुम्हारे बच्चा हो जाएगा, है ना। एक सभा के अंदर एक महिला खड़ी होकर के सामने किसी एक व्यक्ति से, जो एक कोई ठेकेदार बना होता है धर्म का, उसको पूछते कि सर जी मेरे पति मेरे को पसंद नहीं करते, आजकल हमारी अच्छे से बनती नहीं है, क्या करें। और सामने बैठा बोल, व्यक्ति बोलता है आपने ये लाल रंग की लिपस्टिक लगा रखी है, यही कुछ ना कुछ गड़बड़ है, कृपा यहीं से नहीं आ रही, आप एक काम करो काले रंग की लिपस्टिक लगाओ, कृपा आनी शुरू होगी। फिर देखो, सोचो कि ऐसी ऐसी सभाओं में भीड़ हुजूम बड़ा रहता था, लोग लाखों लाखों रुपए की मतलब चढ़ावा वहां पर चढ़ा देते थे इन चीजों के लिए। तो ये हमारे सेंटिमेंट्स का उनका फायदा उठाते हैं। तो जब लोग किसी के अनुयायी बन जाते हैं ना, फिर उनको आते हैं सत्ता में आने की, वो फिर वो चाहते हैं कि हम सत्ता में आए, पावर में आए, और फिर वो चाहेंगे कि हम राजनीति को भी चलाएं। तो जिस तरह आश्रम सीरीज में आप देखोगे कि कैसे अलग-अलग पार्टियां उनके पास आती हैं उनका आशीर्वाद लेने के लिए कि भाई आप हमारे साथ रहो। जैसे कि अभी हर कहीं, अगर जैसे पंजाब में अभी इलेक्शन होने वाले हैं, ठीक है, यहां पर चुनाव प्रचार काफी जोरों शोरों से हो रखा था, तो यहां पर भी डेरा सच्चा सौदा, इनका भी काफी इन्फ्लुएंस रहता है। हर धर्म का कोई ना कोई अपना एक ऐसा वो होता है जो इन इलेक्शंस में भूमिका निभाते हैं। तो राजनीतिक पार्टियां उन्हीं के ही आगे मत्था टेक, टेकती है, उन्हीं के साथ साठगांठ करती है और वो आते हैं। अब ऐसा होने से दिक्कत क्या है कि देश की एकता को बहुत बड़ा खतरा है, राष्ट्र की एकता के लिए ये बहुत बड़ी चुनौती उत्पन्न यहां पर करते हैं। ये सारी की सारी चीजें हैं। अब एक और चीज है जिसको हम बोलते हैं जातिवाद, ठीक है। क्षेत्रवाद आपने देख लिया, धर्म के आधार पर, सांप्रदायिकता के आधार पर जो चीजें होती है वो भारत की एकता को खतरा है, वो देख लिया। अब एक और बहुत बड़ी समस्या है, वो है जातिवाद, मतलब अपने राष्ट्रीय हित की अपेक्षा किसी जाति वर्ग के प्रति प्रेम रखने की। और भारत के अंदर इस तरीके की व्यवस्थाएं हैं, प्रारंभ से ही रही हैं, अभी भी हैं। आज के समय में मैं आपको जाति का इतना कठोर जो बंधन है उसको समझाता हूं कि कैसे है। सबसे पहले तो वो लोग जो ये कहते हैं कि जाति पाति कुछ होती ही नहीं, हम तो मानते ही नहीं, वो लोग भी जाति के बंधन में जकड़े हुए हैं। उसका सबसे बड़ा उदाहरण मैं आपको देता हूं। क्या करना है आपको, अखबार होता है ना, न्यूज़पेपर, उसमें क्लासिफाइड, क्लासिफाइड का एक सेक्शन होता है, ठीक है, इसको देखना भाई। क्लासिफाइड सेक्शन होता है जिसके अंदर एडवर्टाइजमेंट आते हैं। जैसे आज प्यार मोहब्बत का दिन है ना, वैलेंटाइन डे है, तो आप ढूंढ रहे हैं अपने लिए एक प्रेमी एक प्रेमिका, कोई ना कोई चाहिए प्यार करने वाला है। तो उसी तरीके से वहां पर एडवर्टाइजमेंट आते हैं और उसमें लिखा होता है वर चाहिए, वधू चाहिए, है ना, दुल्हा चाहिए, दुल्हन चाहिए। अब बड़े-बड़े शहरों में रहने वाले, बड़े-बड़े खूब मोटे पैसे कमाने वाले, खूब हाईली क्वालिफाइड पर्सन, वो भी अगर एडवर्टाइजमेंट डाल रहे हैं ना वर या वधू के लिए, तो मान लेते हैं कि एक एडवर्टाइजमेंट आया यहां पर वर का, ठीक है, कि वधू चाहिए, दुल्हन चाहिए। अब दुल्हन के लिए क्या क्राइटेरिया लिखा जाएगा, उसमें सबसे पहला क्राइटेरिया लिखा जाएगा कि भैया वर जो है वो फलाना फलाना जाति का है, तो इस जाति की वधू चाहिए। कोई यादव है तो कहेगा यादव जाति की वधू चाहिए, है ना। कोई जाट होगा तो कहेगा जाट वधू चाहिए, है ना। कोई ब्राह्मण होगा तो कहेगा कि हमारी ब्राह्मण में कोई अलग अलग, जैसे कोई कहेगा श्रीवास्तव, कोई गौड़ ब्राह्मण है कहेगा गौड़ ब्राह्मण वधू चाहिए। तो सोचिए कि जाति की चीजें कितनी ज्यादा गहराई से आपके दूसरे के अंदर बसी हुई है कि पढ़े लिखे अच्छे अच्छे खासे लोग वो भी जब वर वधू ढूंढने जाते हैं तो सबसे पहली चीज देखते हैं जाति, धर्म भी देखते हैं। क्या कभी कोई ऐसा एडवर्टाइजमेंट आपने देखा जिसमें लिखा हो कि वधू चाहिए और उसमें क्वालिफिकेशन लिखी हो क्या कि भाई पढ़ी लिखी होनी चाहिए, समझदार होनी चाहिए, है ना, बस इतनी, इसके अलावा नहीं। उसके अलावा बहुत सारी चीजें लिखी रहेंगी। एक तो रंग, भारत के अंदर रंग का बड़ा खतरनाक मामला है ना, गोरा रंग बना करके लिखा हुआ कि भाई उसको लगता है कि प्रेस्टिजियस वही है जो गोरा है सब कुछ, उसमें लिख देंगे।
वधू चाहिए, जाति लिखने के बाद कहेंगे गोरी भी चाहिए, फिर हाइट भी लिखेंगे इतनी, फिर ये भी कमाने वाली भी चाहिए। और तुम्हारा लड़का क्या करता है? तो वो कुछ भी करता है, लड़का है, लेकिन वधू ऐसी चाहिए। सेम जब वधू के लिए डायलॉग आएगा, ढूंढने के लिए आएगा, तो उसमें भी ये क्वालिफिकेशन ढूंढेंगे कि चाहिए सुंदर हट्टा कट्टा छह फुट एक इंच का लड़का, रंग गोरा होना चाहिए, सरकारी नौकरी में होना चाहिए, पैसा कमाते होना चाहिए, बेरोजगार नहीं चलेगा, है ना। तो बेसिकली मैं ये चीजें बता रहा हूं कि भारत के समाज के अंदर जाति और उससे जुड़ी हुई बहुत सारी चीजें इतनी गहराई से जुड़ घुसी हुई है कि वो निकल ही नहीं पाती है। इनसे निकलने के लिए, दूर होने के लिए एक अवेयरनेस, एक समझ होना बहुत जरूरी है। तो भारत में जाति के आधार पर जितनी चीजें होती हैं, जो गलत चीजें वो राष्ट्रीय एकता को बड़ा खतरा पहुंचाती है। इनमें सबसे बड़ी समस्या है राजनीतिक पार्टियां जो केवल जाति के आधार पर राजनीति करती हैं। अब ऐसा मत समझना कि भारत में केवल कुछ ही पार्टियां हैं जो जाति के आधार पर राजनीति करती हैं, ऐसा नहीं है। कोई भी पार्टी ऐसी नहीं है जो जाति के आधार पर राजनीति नहीं करती हो। हाँ, ये अलग बात है, बहुत सारी पार्टियां ऐसी हैं जो केवल जातिगत आधार पर बनी, जातियों के उत्थान के लिए बनी, एक विशेष जाति का वोट बैंक रहा, लेकिन वर्तमान समय तक आते आते सभी पार्टियां, सभी दल जातियों के फेर में फंसे रहते हैं, जातियों के समीकरण को सुलझाने में लगे रहते हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल मैं आपको समझाता हूं, बड़े ध्यान से समझना कि किस तरीके से चीजें होती हैं। मान लेते हैं कि एक निर्वाचन क्षेत्र है, ठीक है, एक निर्वाचन क्षेत्र है, निर्वाचन क्षेत्र जहां पर इलेक्शन होते हैं, एक सीट, और उस निर्वाचन क्षेत्र का नाम हम क्या रखें, आप ही लोग सजेस्ट कर दीजिए, वही नाम निर्वाचन। मैं एक अपना जहां पर मैं रहता हूं वहां का मैं लिख देता हूं, जहां से मैं बोर्न एंड ब्रोटअप हुआ हूं हरियाणा में। मान लेते हैं कि नारनौल है, नारनौल नाम का एक आ, निर्वाचन क्षेत्र है, ठीक है। अब इसमें इलेक्शन हो रहे हैं और इसमें लोकसभा के लिए, या लोकसभा के लिए मान लीजिए यहां पर चुनाव होना है, ठीक है। अब सबसे पहले जितनी भी पार्टियां वहां पर होंगी वो ये देखेंगे कि इस क्षेत्र के अंदर कौन सा धर्म सबसे ज्यादा है। तो उस क्षेत्र में हैं तो सभी लोग, लेकिन हिंदू धर्म के लोग ज्यादा हैं। फिर दूसरी चीज तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज देखी जाएगी, वो ये देखेंगे कि जाति कौन सी सबसे ज्यादा है भाई, इस क्षेत्र में कौन सी जाति के लोग ज्यादा हैं। तो उस साइड में थोड़े यादव ज्यादा हैं। तो हर पार्टी जो है ना वो क्या करेगी, वो उसी व्यक्ति को वोट देगी जिसकी संख्या ज्यादा है। मान लेते हैं नारनौल है और इसके अंदर हम ये मान लेते हैं कि यादव लोग जो हैं वो बहुसंख्या में हैं, ठीक है, वो बहुसंख्या में है।
तो ऐसे में ए पार्टी होगी, बी पार्टी होगी, सी पार्टी होगी, डी पार्टी होगी, इन चारों का उम्मीदवार देख लेना, इसका भी यादव होगा, इसका भी यादव होगा, इसका भी यादव होगा, इसका भी यादव होगा, है ना। अगर ब्राह्मण ज्यादा है तो इसका भी ब्राह्मण होगा, इसका भी ब्राह्मण। अगर जाट ज्यादा है तो इसका भी जाट होगा, इसका भी जाट होगा, इसका भी जाट होगा, इसका भी जाट होगा, सभी का वही होगा। कोई भी व्यक्ति वहां पर ऐसे व्यक्ति को इलेक्शन में नहीं खड़ा करेंगे जो सुटेबल है, जो अच्छा है, ईमानदार है, कर्तव्यनिष्ठ है, काम करता है और उसमें क्षमता है देश के लिए कुछ करने की, आगे बढ़ने की, देश को वहां के स्थानीय लोगों के विकास करवाने की। क्योंकि उन लोगों को पता है कि जब वोटिंग होगी ना तो वोटिंग के टाइम सभी अपने अपने ही कैंडिडेट को वोट डालेंगे। तो जिस जाति के लोग उस क्षेत्र में ज्यादा हैं उसी जाति के लोग को अगर खड़ा करोगे तो इलेक्शन जीतोगे, अगर दूसरी जाति का खड़ा हो गया तो नहीं जीतोगे। कोई बहुत इक्के दुक्के रेयर किस्म के मामले आते हैं जहां पर लोग किसी दूसरी जाति के जीत जाएं, जहां पर बहुसंख्या में कोई और जाति होती हो। रेयर, एक क्षेत्र में एक सीट में जिस जाति का बहुमत होगा वहां पर उम्मीदवार भी उसी जाति का जीतेगा। क्यों? क्योंकि जब इलेक्शन के टाइम वोट मांगने आएंगे ना तो वो आपको अंदर इतनी ज्यादा जाति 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 भर देंगे ना कि आप खुद को आपको लगने लगेगा कि यार जाति सच में बहुत बड़ी चीज है। कोई भी आएगा वोट डालने, वोट का प्रचार करने के लिए, तो आपका आप क्या बोलेगा, हाँ भाई कौन सी जाति के हो, अच्छा क्षत्रिय हो, हम भी क्षत्रिय हैं, तो तुम तो हमारे भाई हो गए, तुम्हें तो हमारा वोट डाल, हमारा वो, तुम्हारा वोट तो हमें जाना चाहिए, है ना, वो दूसरे जाति के वोट को थोड़ी दोगे। कोई भी अलग अलग है ना, कोई ब्राह्मण है कैंडिडेट और अपने क्षेत्र में जा रहा है, वहां पर जाकर के सबसे पहले बोलेगा कौन सी जाति को, अच्छा ब्राह्मण हो, अरे ब्राह्मण ब्राह्मण भाई हो गए, फिर तो, तो हमें वोट देगा, किसी दूसरे को थोड़ी देना है। इसी तरीके से चीजें की जाती है। इलेक्शन के टाइम आपसे रिश्ता निकाल लिया जाता है, आपके साथ सारे ऐसे ऐसे रिश्ते निकाल लिए जाते हैं जो कभी आपने सोचे भी नहीं होंगे, है ना। वो कैंडिडेट प्रचार करने वाले आएंगे, आकर के मिलेंगे, आपके घर पे आएंगे। जैसे मैं हरियाणा के टाइप वहां पर बताता हूं जहां पर हम लोग रहते थे, तो वैसे तो वो राजनीतिक दल ये जो जाति के आधार पर भी या अपने आप को धर्म के ठेकेदार बनाए रहते हैं, वो वैसे तो कभी आते नहीं थे, गांव में घुसते भी नहीं थे। पांच पांच चार चार साल तक लोगों को पता भी नहीं होता था कि ये भी कोई व्यक्ति है, है ना, ये इतना बड़ा नेता है कि भी मदद करने के लिए आ रहा है। लेकिन इलेक्शन के टाइम पहुंच जाता था, इलेक्शन से कुछ समय पहले जरूर पहुंचते, और पहुंचते भी किस तरीके से, जाते सबसे मिलते। अरे अगर उनकी जाति के व्यक्ति होते उनके पास जाकर के पैरों में चरणों में लौट जाते कि ताऊ मानना तो धारे सारो है ताऊ, तेरी जाति को ताऊ तेरों में बैठो हूं, है ना, दादी ताऊ तेरा बेटा समान हूं, है ना। लड़की होती बहन जी देख तेरा तेरा जात भाई हूं मैं, जात बताएंगे कि तेरा जात भाई हूं मैं, है ना। लड़का होगा अरे तू तो हमारा खासम खास यार है यार, तू तो चंडी अपना अपनी वोट देगा, अपनी जाति को वोट देगा, मतलब इस तरीके से। और वहां फिर माहौल बनता है ना, तो लोग सोचने पे मजबूर हो जाते हैं यार कि जाति है, हमारी जाति है, इस तरीके की चीजें, है ना। तो वो जाति वाले व्यक्ति को ही वोट देते, दूसरे को नहीं देते। तो ये एक दिक्कत है, ये बड़ी खतरनाक चीज है। इसको दूर करने का एक तरीका जो है वो ये है कि एक सिविल सोसाइटी के रूप में हम लोग मजबूत बने, अपनी समझदारी के स्तर को ये बढ़ाएं। हम उस व्यक्ति को वोट दें जो जरूरत में आपके काम आया हो, जिसने जरूरत के समय आपके लिए काम किया हो, आपके रोजगार के लिए काम किया हो, आपकी शिक्षा के लिए काम किया हो, आपके क्षेत्र के विकास के लिए कार्य किया हो, पर्यावरण की सुरक्षा के लिए कार्य किया हो, महिलाओं की सुरक्षा के लिए कार्य किया हो, आप सभी की मदद की हो। जब आप समस्या में थे, दिक्कत में थे, आप उस व्यक्ति के पास गए तो उसने आपकी समस्या का समाधान किया हो। ऐसे व्यक्ति को वोट देने की हमें जरूरत है। लेकिन हम क्या करते हैं कि ऐसे व्यक्ति को नहीं देते हैं वोट। इलेक्शन के टाइम हम जाति हम पर हावी हो जाती है कि यार हमारी जाति का, और चाहे वो वैसे आपके लिए कभी भी कुछ भी ना किया हो। तो इस मानसिकता से हमें खुद निकलना पड़ेगा, कोई दूसरा नहीं निकालेगा। और ये निकालने का कार्य कौन करेगा? स्टडी, एक मानसिक दिमाग खोल देने वाली पढ़ाई, वो रटी रटाई स्टडी नहीं कि किताब में लिख दिया ये ये ये, ये, उससे नहीं होगा। आपके माइंड को ग्रोथ करनी पड़ेगी, आपके दिमाग को खोलना पड़ेगा, आपको अपने आप को इस लेवल पर लाना पड़ेगा कि आपको पता चले कि सही क्या है गलत क्या है। और जब हम वैसे सक्षम होंगे तो हम अपने विचारों को फिर दूसरों तक पहुंचाएंगे, फिर हम दूसरों को उस काबिल बनाएंगे। जैसे एक टीचर है, उसका क्या कार्य है, जैसे मैं टीचर हूं, मैं यहां पर पढ़ा रहा हूं, तो बेसिकली मैं क्या कोशिश कर रहा हूं, मैं यही कोशिश कर रहा हूं कि मेरे सारे स्टूडेंट्स वो ऐसे हों जो बाकियों की तरह केवल पढ़े लिखे रोबोट या पढ़े लिखे मूर्ख किस्म के ना हो, वो ऐसे बच्चे हों जिनका दिमाग चलता हो, जो सोचते हो, समझते हो, सही गलत में अंतर करना जानते हो और सही के लिए खड़े हो सके, गलत के खिलाफ आवाज उठा सके। UPSC में, एडमिनिस्ट्रेशन में आप जब एग्जाम में इंटरव्यू देने जाओगे, मेंस लिखोगे, तो आप में आपकी यही अप्रोच चेक की जाती है। तो वो आपको आना चाहिए, इन चीजों के बारे में आपको पता होना चाहिए। आप जितना माइंड खुला रखोगे, ओपन माइंडेड रहोगे, उतनी ज्यादा चीज आपको सफलता के करीब आपको लेकर के जाया जाएगा। तो ये सी चीज है, जाति के आधार पर जिस तरीके से राजनीतिक पार्टियों का गठन हुआ या राजनीतियों ने, दबाव समूहों ने जाति के आधार पर, है ना, पार्टी टिकटों का आवंटन जो है वो भी जाति के आधार पर होता है। अब एक और चीज समझना, आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज बताता हूं। जब टिकटों के आवंटन की बात तो आपने देख ही ली, आप देखना कि जाति के आधार पर मंत्री परिषद में भी भूमिका दी जाती है, ठीक है। अलग-अलग जातियों के तुष्टीकरण के लिए जब किसी की सरकार जब बनती है और उसका जब मंत्री परिषद बनाया जाता है ना, तो उसमें इस बात का विशेष ध्यान रखा जाता है कि जिन जातियों से उनके पास ज्यादा कैंडिडेट आए हैं तो उन जाति के किसी व्यक्ति को प्रमुख पद दिया जाए, यह चीज भी वहां पर है, ठीक है। तो जाति के आधार पर निर्णय करने के बजाय आपको यह निर्णय करना चाहिए कि कौन योग्य है, कौन सक्षम है, कौन सही है, फिर वो चाहे किसी भी जाति का हो, उससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। अब एक और चीज जो है जाति के लिए, वो क्या होता है कि आरक्षण जो है, आरक्षण नीति पर हिंसक मतभेद और विरोध प्रदर्शन। अब देखिए, सबसे पहली चीज कि आरक्षण कोई बुरी चीज नहीं है, एक बहुत अच्छी सही चीज है जो संविधान ने प्रदान की है उन सभी समुदायों, उन सभी लोगों के उत्थान के लिए जो सामाजिक और आर्थिक रूप से पिछड़े हुए थे, और उनको ऊपर लाने में सामाजिक न्याय के दृष्टिकोण से आरक्षण एक बहुत अच्छा कार्य करता है, एक बहुत अच्छा कदम रहा। दिक्कत क्या है, दिक्कत कब होती है? दिक्कत यह होती है इन व्यक्तियों से। जो आप पिक्चर देखोगे तो पिक्चर देख करके आपको समझ में आ रहा होगा कि इसमें देखिए अलग-अलग तीन धर्म के लोग हैं, क्योंकि हर धर्म में जाति है, ऐसा तो है नहीं कि केवल एक ही धर्म में जाति होगी, हर धर्म में कोई ना कोई जातियों का विभाजन आपको देखने को मिलता है। प्रदर्शन, दिक्कत क्या आती है कि जब पार्टियां कई सारे जातिगत आधार, जातिगत दल या कई सारे ऐसे संगठन जिनका एक खतरनाक स्ट्रॉन्ग वोट बैंक है और उनको उनका ध्रुवीकरण करना होता है। ध्रुवीकरण मतलब कि उनके वोट किसी दूसरे को ना मिले, सारे के सारे वोट एक ही व्यक्ति को, एक ही पार्टी को मिल जाए, तो उसके लिए संवेदनाओं को के उभार को लाना जरूरी होता है। अब ऐसे में वो मुद्दा बना लेते हैं आरक्षण का कि भैया उसको आरक्षण मिल गया, इसको आरक्षण मिल गया, इसको आरक्षण मिल गया, हमारी जाति है, हमारी जाति के इतने लोग हैं, हमें आरक्षण नहीं मिला, तुम सब एक काम करो, तुम हमारी पार्टी को वोट दो, मैं आरक्षण दिलाऊंगा तुम्हें। फिर वो इस तरीके से आरक्षण की गाजर लगाते हैं। आप जैसे एक आम जिंदगी में देखते हैं ना, एक जैसे बैलगाड़ी या एक गधा गाड़ी होती है, वो घोड़ा गाड़ी भी होती है, तो उसके मालिक क्या करते हैं, गधे के आगे गाजर लटका देते हैं, या जो घोड़ा होता है उसके मुंह के नीचे चने बांध देते हैं कि वो खाता रहेगा, चलता रहेगा, है ना। और गधा उसको देखते हुए चलता रहता है कि अरे गाजर मिलेगी, गाजर मिलेगी। उसको लगता है एक कदम बढ़ाऊंगा गाजर आ जाएगी, लेकिन वो उतनी दूर चलती रहती है, है ना, और उससे मालिक काम करवा लेता है। ऐसे ये नेता लोग कराते हैं, आरक्षण का झुंझुना देते हैं। अब उस झुंझुना देख करके इनको लगता है कि यार वो आराम से आरक्षण की डिमांड होगी तब तो काम चलेगा नहीं, हिंसा करनी पड़ेगी। तो वो सेंटिमेंट्स भड़काते हैं, उनको बोलते हैं कि देखो तुम्हारे पड़ोस में, तुम्हारे बगल में रहने वाला व्यक्ति जो कल को तुम्हारे घर में काम करते थे उसका बेटा तो बन गया इतना बड़ा ऑफिसर, और तुम क्या कर पाए? कुछ नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि आरक्षण नहीं मिला तुम्हें। तो क्या करना है? आरक्षण के लिए मांग करनी है। कैसे करनी है? प्यार से नहीं, जाओ रेल की सड़कें, रेल की पटरियां उखाड़ो, वहां पर बैठ जाओ, सड़क पर बैठ जाओ, है ना, सड़क तोड़ डालो, पुल तोड़ डालो, लोगों को जाने मत दो, तब मिलेगा आरक्षण। हिंसक प्रदर्शन, है ना, ये इस तरीके की भावनाएं ये लोग भड़काते हैं, जिसके कारण एक आम इंसान, एक सेंटिमेंट्स जो है वो हावी हो जाते हैं उनको भी, क्योंकि तो वो सबको अपना विकास करना है, डेवलपमेंट करना है, सब चाहते हैं कि उनके जीवन स्तर अच्छा हो, तो उनको ये उम्मीद रहती है कि अगर रिजर्वेशन मिलेगा तो हमारा जीवन स्तर अच्छा होगा। तो उस उम्मीद का दुरुपयोग ये लोग कर लेते हैं और वो इस तरीके से भड़काते हैं कि एक आम जनता, आम लोग हिंसक रूप से आंदोलन करने लग जाते हैं आरक्षण के लिए। और भारत में आरक्षण के लिए बहुत सारे आंदोलन हुए हैं, इतिहास गवाह है, उसमें इतनी बड़ी बड़ी स्तर पर हिंसा हुई है, बहुत भयंकर किस्म की हिंसा। और उस हिंसा से नुकसान किसको है? भारतीयों को तो नुकसान है। जो सड़कें उखड़ी, जो रेल की पटरियां उखाड़ी गई, जो पुलिस की गाड़ियां फूकी गई, जो एम्बुलेंस फूके गए, हॉस्पिटल में, पुलिस स्टेशन में, स्कूल में आग लगाई गई, ये आया कहां से पैसा इसके लिए? दोस्त, इसके लिए पैसा तो आप सबने, हम सबने मिलकर के ही तो दिया सरकार को, टैक्स पे किया देश के उत्थान के लिए। अब वो नुकसान हुआ तो नुकसान किसका हुआ? ये इस मंत्री का नहीं हुआ, इस मिनिस्टर का, इस नेता का नहीं हुआ। इसका पेट जो इतना मोटा था, इस नुकसान से ऐसा नहीं होगा कि धस करके यूं हो जाएगा, सिक्स पैक ऐब निकल जाएंगे, बिस्कुट दिखने लग जाएंगे ना, इसका पेट उतना ही रहेगा। इसका स्विस बैंक से खाते से पैसा निकाल करके वो सड़क नहीं बनवाएगा, वो अस्पताल बिल्डिंग नहीं बनवाएगा। उसको तो एक और मौका मिल गया, अरे सड़क उखड़ गई, अरे रेल की पटरी उखड़ गई, अरे स्कूल जल गया, चलो नया फंड लेकर के आते हैं, नया फंड लाएंगे, दोबारा से बनवाएंगे, दोबारा बनाएंगे, उसमें ठेके में गड़बड़ी करेंगे। पेट दो फुट का, अभी दो फुट से काम नहीं चल रहा, पेट इतना मोटा होना चाहिए कि चलते टाइम सामने वाले व्यक्ति दूर से ही टकरा जाए, तीन फुट दूर से उससे पहले हमारा पेट टकराए, है ना, वो उसमें और गबन करेंगे। तो दिक्कत क्या है <laughs> कि प्रॉब्लम क्या है इसमें कि ये जो हिंसक मतभेद और विरोध प्रदर्शन है, ये कुछ संकीर्ण मानसिकता वाले राजनेताओं और उनके जो प्रमुख कुछ समूह हैं उनके द्वारा है, और आम जनता उसका शिकार हो जाती है, और वो शिकार होते होते यहां पर दिक्कत होती है। अच्छा, वॉइस प्रॉब्लम अभी सही हो गई कि अभी भी है? हेलो, अच्छा, क्या मेरी वॉइस प्रो अभी सही हुई कि नहीं हुई? अभी वॉइस प्रॉब्लम ठीक है तो जरा थम्स अप देख करके बताओ, और जोश बताओ कैसा जोश है, हाउस हाउस द जोश, जिंदा है कि नहीं? एक हाई जोश का आंसर आना चाहिए सर, हाई सर, है ना, एक जीवित जागरूक शानदार उसकी तरह होना चाहिए आपको। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
अरे वो आवाज भी चली गई ना, नेता लोगों की बात कर रहे थे ना, तो नेता लोग आवाज में भी करप्शन करा दिया उन्होंने, यहां पर भी भ्रष्टाचार। चलिए, तो ये एक दिक्कत रही। अब हमारी राष्ट्रीय एकता को एक और दिक्कत है, एक और समस्या जिसको हम बोलते हैं भाषावाद। अब भाषावाद को चीज को समझिए मेरे दोस्त। भाषावाद का मतलब यह है कि अपनी भाषा से इतना अधिक प्रेम करना कि देश को किनारे कर दिया जाए, है ना, बाकी सब लोगों को तुच्छ समझा जाए, हीन समझा जाए, अपने आप को ही सर्वोच्च समझा जाने लगे, ये चीज है, ठीक है। अब इसको बाद इस चीज को एक समझना, भाषावाद का विषय भी क्षेत्रवाद, सांप्रदायिकता, जातिवाद की तरह राजनीतिक प्रक्रिया का ही परिणाम है। यहां पर भी एक चीज देखोगे तो राजनीतिक प्रक्रिया बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। जहां जहां राजनीति का संकीर्ण स्वरूप प्रवेश करता है वहां पर दिक्कत होती है। अब भाषावाद की समस्या क्या हुई समझिए। सबसे पहली चीज तो भाषा के आधार पर राज्य पुनर्गठन की बात करते हैं। देखिए क्या होता है, जब हम 1947 में आजाद होते हैं तो उस समय भारत के अंदर कुछ ही गिने चुने राज्य थे। तो उस समय डिमांड उठने लगती है कि यार भारत में बहुत सारी भाषाएं हैं, तो हर भाषा के लिए एक राज्य बना देना चाहिए। और जब इस तरीके की डिमांड उठ, उठने लगी, हिंसक प्रदर्शन होने लगे, तो दो समितियां बनाई गई। पहले धर समिति, धर आयोग बनाया गया, ठीक है। अब धर आयोग के बाद जेवीपी, इसको बोलते हैं जवाहरलाल जेवीपी, जेवीपी आयोग या जेवीपी समिति, ये दोनों बनाए गए। ये दोनों बनाए गए तो इन दोनों ने कहा कि भारत के अंदर भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन नहीं होना चाहिए, क्योंकि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन होगा तो देश की एकता को बहुत बड़ा खतरा है। तो इन्होंने भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन को खारिज कर दिया। लेकिन उसके बाद क्या होता है, उन्नीस सौ तिरपन में, 1953 के अंदर दक्षिण भारत के अंदर एक आंदोलन चलता है आंध्र राज्य बनवाने के लिए। शुरुआत में इतनी ज्यादा उसको हवा नहीं दी जाती, केंद्र सरकार जवाहरलाल नेहरू उसके पक्ष में थे नहीं, लेकिन वहां पर एक पर्सन थे, एक व्यक्ति थे जिनका नाम था श्री रामुलु पोट्टी, ठीक है। श्री रामुलु पोट्टी की भूख हड़ताल उन्होंने की और उस दौरान शायद उनकी मृत्यु हो जाती है, तबीयत उनकी खराब हो जाती थी बहुत ज्यादा, और उसके बाद वहां पर बहुत बड़ी संख्या में हिंसा भड़क उठती है इस चीज को लेकर के। और जब हिंसा भड़कती है तो उन्नीस सौ तिरपन में थक हार करके मद्रास से अलग करके आंध्र प्रदेश, आंध्र राज्य जो है वो बनाया जाता है। और जैसे ही भारत में उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र राज्य बन जाता है, उसके बाद तो तांडव होता है पूरे देश के अंदर। सारे ऐसे क्षेत्र, समुदाय, समूह जो भाषा के आधार पर अपने राज्य के निर्माण की डिमांड कर रहे थे वो सक्रिय हो जाते हैं। और उनको क्या लगता है कि ये यहां पर हिंसा हुई, तोड़फोड़ हुई, तब ये राज्य बना, तो हम भी तोड़फोड़ करेंगे, हिंसा करेंगे, वो भी तोड़फोड़ हिंसा पर उतर आए। बहुत सारे प्रदर्शन होने लगे।
और हर भाषा के व्यक्ति बोलने लगे कि हमारी भाषा का अपना राज्य। तो यानी कि जो सपना हमारे स्वतंत्रता सेनानियों ने देखा था, एक भारत अखंड भारत, एकता के सूत्र में पिरोया गया भारत, उसके सपने तार तार टूटते हुए दिख रहे थे। और उसमें दिखाई दे रहा था स्पष्ट तौर पर कि सारे भारतवासी एक ना होकर के एक दूसरे के खिलाफ भाषा के आधार पर खड़े हो गए कि हमारी तो ये भाषा है, हम इस भाषा के लोग हैं, वो उस भाषा के लोग हैं, वो उधर रहे हैं, हम इधर रहे हैं। तो इस चीज को देखने के लिए, इस चीजों को समझने के लिए कि क्या भारत में भाषा के आधार पर राज्यों का गठन किया जा सकता है, एक नया आयोग बनाया जाता है उन 1953 के अंदर, 1953 के अंदर बनाया जाता है, जिसको बोला जाता है फजल अली आयोग। फजल अली आयोग, ठीक है। अब जब फजल अली आयोग बनता है तो ये आयोग अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंपता है, और अपनी रिपोर्ट सौंपता है तो ये बोलता है कि भारत में राज्यों के पुनर्गठन की तो आवश्यकता है, क्योंकि बहुत बड़े-बड़े राज्य हैं, उनमें विकास इस तरीके से हो नहीं पाएगा, दिक्कत होगी, उस समय तकनीक इतनी थी नहीं, तो राज्यों का साइज थोड़ा छोटा करने की आवश्यकता है। और उसके लिए इन्होंने कुछ फैक्टर बताए, चार फैक्टर बताए, उनमें से प्रशासनिक सुविधा भी थी और एक भाषा भी थी। लेकिन भाषा वैसा नहीं था जैसा कि लोग डिमांड कर रहे थे कि एक भाषा एक राज्य। इस आयोग ने एक भाषा एक राज्य के सूत्र को समाप्त कर दिया, खारिज कर दिया। इसने भी, इसने कहा कि भारत में एक भाषा के आधार पर एक राज्य का गठन व्यवहारिक है ही नहीं। अगर ऐसा होगा तो भारत में तो हजार के करीब राज्य बनाने पड़ जाएंगे, इतनी भाषाएं थी, इतनी बोलियां थी, सब डिमांड करने लग जाएंगे, तो भारत तो टुकड़ों टुकड़ों में बट जाएगा। दोबारा से अंग्रेज टाइप के लोग आकर के वैसे कब्जा लेंगे हमारे ऊपर, तो वो तो हो नहीं सकता। हां, लेकिन भाषा को एक आधार बनाया जा सकता है राज्य के पुनर्गठन का, और उसके लिए क्या किया जाएगा, भाषाई समरूपता। भाषाई समरूपता मतलब कि एक ऐसा क्षेत्र निर्धारित किया जाएगा जहां पर कोई एक भाषा बहुत बड़ी संख्या में बोली जाती है, लेकिन उसके साथ साथ अलग-अलग दूसरी भाषाओं के लोग भी रहते हैं, दूसरे वो भी हैं, तो उन सब चीजों को मिला जुला करके हम राज्यों का पुनर्गठन कर सकते हैं। इसने रिपोर्ट दी, फिर एक 1956 में एक एक्ट बनाया गया जिसको राज्य पुनर्गठन अधिनियम बोला जाता है। उस राज्य पुनर्गठन अधिनियम के बाद फिर भारत में भाषा के आधार पर राज्यों का निर्माण शुरू होता है। 1956 का जो अधिनियम था, उस अधिनियम की रिपोर्ट के बाद सबसे पहले आंध्र प्रदेश और केरल बनाए जाते हैं। फिर 1960 के अंदर, 1960 के अंदर मुंबई, महाराष्ट्र और गुजरात बनते हैं। ठीक है, महाराष्ट्र व गुजरात ये दो अलग-अलग राज्य हो जाते हैं। पहले एक बॉम्बे नाम का राज्य होता था, उससे अलग होकर के 1966 के अंदर हरियाणा और पंजाब दो अलग-अलग राज्य बन जाते हैं, पंजाब से अलग होकर के चंडीगढ़ को यूनियन टेरिटरी बना दिया जाता है। तो इस तरीके से राजनीतिक नक्शा जो है भारत का समय-समय के अनुसार चेंज होता रहा, लगातार बदलता रहा।
तो इसमें कोई बुराई नहीं थी, लेकिन बुराई जो है वो कहां आई उस चीज को समझिए। बुराई जो आई ना वो यहां पर आई कि अब डिमांड ये रखी जाने लगी कि जिस क्षेत्र में हम रहते हैं उस क्षेत्र में जो हमारी भाषा है उसी भाषा के ही लोगों को रोजगार में भूमिका दो। ठीक है, मेरी आवाज आ रही है आप सबको? जिंदा है ना? तो वहां पर भाषा को लेकर के होने लग गया कि भाई जिस भाषा के हम हैं तो हमारी भाषा के लोगों को रोजगार होना चाहिए, हमारी भाषा के लिए अलग से सारी चीजें होनी चाहिए, दूसरी भाषा के व्यक्ति को यहां पर रहने की अनुमति नहीं होनी चाहिए, उसको यहां पर रोजगार की अनुमति नहीं होनी चाहिए। यहां से थोड़ी दिक्कत होने लग गई और फिर ये जो दिक्कत है ना भाषावाद, इससे परेशानियां बहुत ज्यादा होने लगी। अब वो इतनी बड़ी समस्या बनी नहीं थी, सबसे बड़ी समस्या बन गई राजभाषा अधिनियम जब आया। अब इसमें क्या हुआ कि हिंदी भाषा जो है ना, उस हिंदी भाषा को पूरे भारत की संघ की राजभाषा के रूप में बनाने की कोशिश की गई। तो इसके खिलाफ बहुत बड़ा आंदोलन भारत में उठ खड़ा हुआ अलग-अलग क्षेत्रों में। क्यों? क्योंकि हिंदी भाषा जो है इसमें कोई शक नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है कि सबसे ज्यादा बोले जाने वाली भाषा है भारत की, लेकिन सभी लोग नहीं बोलते हैं, सभी लोग नहीं समझते हैं। ठीक है, अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग दूसरी भाषाएं भी बोली जाती हैं। तो दक्षिण भारत में और उत्तर पूर्व में और भी कई सारे क्षेत्रों में इस चीज की डिमांड होने लगी। वो बोलने लगे ये चीज कि भाई अगर हिंदी को अगर आप राजभाषा, संघ की राजभाषा बना दोगे तो उन लोगों का क्या होगा जिन लोगों को हिंदी नहीं आती। नौकरी में फिर हिंदी और इंग्लिश ही चलती, तो ऐसे में तमिल बोलने वाले, मलयालम बोलने वाले, है ना, तेलुगु, अलग-अलग लैंग्वेज में जो पर्सन है, जिनको जो मान लेते हैं कि अगर उनको हिंदी नहीं समझ में आती तो क्या उनको नौकरी नहीं मिलेगी, क्या उनका कामकाज नहीं होगा, जितना भी सारा का सारा कामकाज होता है वो ऐसे में होगा तो वो कैसे कर पाएंगे। तो एक जायज मांग भी थी, तो उन्होंने डिमांड उठाई। बस दिक्कत ये थी कि डिमांड हिंसक तरीके से बहुत सारी हुई। तो वो हुआ तो केंद्र सरकार ने आश्वासन दिया कि हम एक काम करते हैं कि हिंदी और अंग्रेजी दोनों को रखते हैं और ऐसे राज्य जो गैर हिंदी भाषी हैं वो अपनी भाषा, अपनी राज्य की जो भाषा है उसको अंग्रेजी ही बना करके रख सकते हो, जब तक कि आप लोग सहमत ना हो जाए हिंदी को राजभाषा बनाने के लिए। ठीक है, तो एक अंग्रेजी को एक सहायक राजभाषा के रूप में उन्होंने वहां पर जारी रखा और इसके साथ साथ त्रिभाषा सूत्र के लिए उन्होंने कोशिश की कि भाई आपके राज्य में जो सबसे बड़ी भाषा, सबसे ज्यादा लैंग्वेज बोली जाती है, उस लैंग्वेज में आपके वहां का सरकारी कामकाज करने की कोशिश की जाएगी। ठीक है, तो ये सारी की सारी चीजें सरकार ने कोशिश तो की, लेकिन दिक्कत ये हुई कि भारत के अंदर कोई एक रूपता वाली भाषा नहीं आ पाई, एक जैसी चीजें नहीं आ पाई। जैसे आप देखो ना जर्मनी, आपको मैं उदाहरण देता हूं, जर्मनी, जर्मनी में लोग अंग्रेजी भी नहीं बोलते हैं, जर्मन आना जरूरी है। वो वहां की जो जर्मन भाषा है ना, वहां की उस लैंग्वेज के प्रति उनका इतना लगाव है कि पूरे जर्मनी में केवल उसी को बोला जाता है। और आज भी जर्मनी टॉप क्लास कंट्रीज में, विकसित देशों में से है, ठीक है। कहीं पर भी आप देखोगे तो किसी भी तरीके से वो कहीं मामले में किसी भी विकसित देश से पीछे नहीं है। तो वो एक भाषा के सूत्र के लेकर के यहां पर चीजें चल रही थी। भारत में इस तरीके की चीजें नहीं हुई। भारत में अलग-अलग भाषाएं जो कि अच्छी चीज है, लेकिन जरूरत क्या है कि जैसे अंग्रेजी को विकास किया गया, ठीक है, अंग्रेजी जो है वो भी तो भारतीय भाषा नहीं ना, अंग्रेज तो बाहर से आई थी, विदेशी लेकर गए, दूसरे देश अंग्रेज लोग ला करके थोप के तो गए भाई अंग्रेजी को भारत के अंदर। तो सोचो जब हम अंग्रेजी को इतना ज्यादा विकसित कर सकते हैं तो आप हिंदी को भी विकसित कर सकते हो। सबसे ज्यादा बोली जाती है, इतने कई सारे, कितने 60-70 करोड़ की संख्या में लोग हैं वो ये बोलते हैं। तो इसको भी डेवलपमेंट तो किया जा सकता है ना, गवर्नमेंट अगर कोशिश करे तो। सभी भाषाओं को सम्मान दे। 8वीं अनुसूची है, 22 भाषाएं हैं, उसमें आप एग्जाम दे सकते हो, लिख सकते हो, सारी की सारी चीजें बहुत अच्छी हैं। लेकिन एक भारतीय भाषा ऐसी होनी चाहिए ना जिसका विश्व में डंका बजे। जैसे अंग्रेजी का डंका पूरे विश्व में बजता है, ठीक, जो कुछ लोगों की भाषा थी उसको उन्होंने पूरे विश्व में फैला दिया, तो हम भी तो फैला सकते हैं ना, एक अपने पहले अपने देश की एक भाषा बना करके उसको सब कहीं फैला दे, ठीक। कोशिश की जाने की आवश्यकता है, दूसरी जगह पर जाकर के चीजें यहां पर हो सकता है। अभी हिंदी मीडियम के तो बहुत सारे स्टूडेंट्स तो हैं, उनके लिए सबसे बड़ी समस्या यही इंग्लिश मीडियम ही आ गई है, है ना। हिंदी माध्यम के लिए सबसे बड़ी समस्या ये आ गई कि हिंदी मीडियम के रिजल्ट कम हो रहे हैं, हिंदी का ह्रास होता चला जा रहा है। लेकिन एक समय आएगा 2024 के बाद, 2025 से जितने भी रिजल्ट आएंगे हिंदी मीडियम का बहुत अच्छा खासा ग्राफ उठेगा, रिजल्ट बहुत अच्छा होगा, क्योंकि हिंदी मीडियम के लिए भी क्वालिटी की क्लासेस अब आपको ऑनलाइन मिल जा रही हैं, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं होगी। क्वालिटी के ऊपर है, लैंग्वेज के आधार पर भेदभाव नहीं करता है upsc। जितनी अच्छी क्वालिटी का आंसर आप किसी भी लैंग्वेज में लिखोगे आपका सिलेक्शन होगा। तो बस ये था कि वो क्वालिटी मटेरियल नहीं मिल पा रहा था, वो अब आपको ऑनलाइन माध्यम से मिल जाता है, तो आपका सिलेक्शन उन्नीस सौ दो हज़ार पच्चीस के आसपास से आप देखोगे सिलेक्शन का रेशो बहुत तेज गति से बढ़ता हुआ चला जाएगा। ये सारी की सारी चीजें कर ली जाएगी, ठीक है। तो अब यहां तक तो ठीक थी, कुछ क्षेत्रीय दल जो भाषा के आधार पर बने उनके कारण ये समस्या बहुत सारी उठने लगी। अब हिंदी माध्यम, हिंदी मीडियम, अंग्रेजी मीडियम की जब हम बात कर रहे हैं तो इससे एक याद आए, कहावत याद आई। आपने एक फिल्म देखी होगी, इरफान खान का नाम सुना होगा आपने, बहुत गजब के एक्टर हैं, एक्टर थे सॉरी, मृत्यु हो गई उनकी थोड़े ही टाइम पहले। बहुत ही गजब के एक्टर थे और उनकी बहुत सारी फिल्में हैं, बहुत अच्छी अच्छी बेहतरीन फिल्में हैं। उनमें से दो फिल्में हैं जिनका नाम है हिंदी माध्यम, हिंदी मीडियम और अंग्रेजी मीडियम।
है ना, हिंदी मीडियम अंग्रेजी मीडियम, वो देखना, बड़ी गजब की फिल्म है। उसमें दिखाया जाता है कि किस तरीके से अंग्रेजी का जो मोह माया है वो कैसे युवाओं को आकर्षित करती है, और जो एक सामान्य ग्रामीण पृष्ठभूमि से रहने वाले लोग हैं वो किस तरीके से अपनी हिंदी भाषा में ही सब कुछ करते हैं एकदम सामान्य परिस्थिति से, है ना। उसमें एक सीन है, एक सीन देखना कि क्या होता है कि पंकज त्रिपाठी जानते हो आप, आ, पंकज त्रिपाठी एक व्यक्ति होते हैं और एक इरफान खान और उसका भाई, है ना, वो दोनों जाते पंकज त्रिपाठी के पास। उनको जाना होता है लंदन, शायद ब्रिटेन जाना चाह रहे थे अपनी बेटी के पास, तो वहां पर जाने के लिए इलीगल रास्ता ढूंढ रहे थे पंकज त्रिपाठी के पास जा करके, और उसको जा करके बोलते कि देखो भाई हमें वहां पर जाना है अपनी बेटी के पास, बताओ कैसे जाएंगे, हमारे पास पासपोर्ट तो है नहीं, पासपोर्ट हमारा कब्जा कर लिया सरकार ने, अब कैसे जाएं। तो पंकज त्रिपाठी उसको एक उपाय सुझाता है, वो बोलता है एक काम करते हैं, हम पानी के रास्ते जाएंगे, पानी शिप के रास्ते से जाएंगे। और फिर वो उसको बताता है कि शिप में क्या होता है कि जो पुलिस है वो तुम्हारा पीछा करेगी और वो गोली भी चलाएगी तो तुम्हें गोली नहीं लगेगी। क्यों? क्योंकि तुम्हारी शिप भी ऐसे ऐसे हिलेगी पानी में, उसकी शिप भी ऐसे ऐसे हिलेगी, और दोनों हिलेंगे तो निशाने पे गोली नहीं लगेगी, ठीक है। तो वहीं पर दूसरा वो जो इरफान खान का दोस्त भाई होता है, शुद्ध एकदम ग्रामीण परिवेश से एकदम राजस्थानी भाषा में बोलते हैं, भाया मैं ना जाऊं समुद्र के रास्ते, यो तो माने बावड़ो समझे, तो बावड़ो समझ लियो माने बिल्कुल कति। अरे भाई मारी नाव भी हालेगी, ऊ की नाव भी हालेगी, तो हिलना हिलना तो कैंसिल हो गया ना, गोली तो सीधी जाकर के लग जाएगी। ठीक, जो मैथ में आप देखते हो ना, मैथ का फॉर्मूला होता है कि माइनस माइनस कैंसिल हो, हो गया है ना, तो वो कहता है कि हिलना हिलना कैंसिल, पानी के अंदर हमारी नाव भी हिल रही है उसकी नाव भी हिल रही है, तो हिलना हिलना कैंसिल हो गया <laughs> तो गोली लग जाएगी। तो वो एक हिंदी क्षेत्र की ग्रामीण पृष्ठभूमि के लोगों की एक मासूमियत है, है ना, एक नजाकत है, एक प्रेम है, दिल की एक जो अंदर की जो मासूमियत है वो आज भी बनी हुई है, वो आपको इन्हीं क्षेत्रों में देखने को मिलेगी। इतनी मासूमियत, इतना भोलापन, इतना इस तरीके की चीजें वो आपको और कहीं पर चले जाओगे तो आपको देखने को नहीं मिलती है, है ना। तो वो जरूरी थी इस चीज को लेकर के। तो राष्ट्रीय एकता में ये जो अवरोध थे, इन अवरोधों को दूर करने की आवश्यकता है, ठीक है। अब इसके साथ साथ एक दो चीजें और भी समझनी है आपको कि ये राष्ट्रीय एकता के खतरे ये तो थे ही, इसके साथ साथ आतंकवाद, अलगाववाद की भावना, ये भी नेशनल हमारी जो इंटीग्रिटी है, राष्ट्रीय एकता है, उसके लिए एक बहुत बड़े खतरे बन करके उभर करके आते, उन सबसे दूर करने को करने की आवश्यकता है। अब एक राष्ट्रीय एकता परिषद जो है 1961 में अनेकता में एकता के लिए राष्ट्रीय एकता परिषद का गठन किया गया कि देश की एकता को बढ़ाया जाए, उसके लिए काम किया जाए। इतना ही जानना है और कुछ नहीं जानना। इसके बारे में बहुत सारी गाथाएं यहां पर लिखी गई है कि कब कब कितने कितने मेंबर बने, अब इस, इस बैठक में इतने बने, उस बैठक में इतने बैठे ना, सिर्फ इतनी ही चीज जाननी है राष्ट्रीय एकता परिषद के बारे में। प्रधानमंत्री इसके अध्यक्ष होते हैं, ठीक है। अध्यक्ष की अगर हम बात करें तो अध्यक्ष इसके पीएम होते हैं, बस इतना ही देख लेना है, इसके अलावा इसे ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी जितने भी काम चीजें दे रखी है उसको काट देना है। अब अगले मुद्दे पर आ जाते हैं, राष्ट्रीय एकता परिषद जो समय समय पर सुझाव देती है देश की एकता और उनको बढ़ाने के लिए। हालांकि हमारे देश में राजनीति ऐसी है कि वो उसको अभी तक व्यवहारिक रूप से स्वीकार नहीं कर पाई, इसलिए कागजों पर ही रह गई है। ये चीज थोड़ी सी अच्छी है आपके लिए कि सांप्रदायिक सौहार्द के लिए राष्ट्रीय फाउंडेशन जो उन्नीस सौ बानवे में बनाया गया, ठीक है, गृह मंत्रालय के अधीन एक स्वायत्त निकाय जो है इसको बनाया गया। इसका मुख्य उद्देश्य था सांप्रदायिक सौहार्द, भाईचारा, राष्ट्रीय एकता, इसको बढ़ावा देने के लिए, और इसके लिए कई सारे कार्य करता है, कई सारे लक्ष्य करता है, इसको समझना। सबसे पहले तो ये कोशिश क्या करता है कि भारत में हर तरीके की सांप्रदायिक हिंसा से दूरी हो, इसके लिए अवेयरनेस फैलाने का काम करना कि भाई एक दूसरे के साथ अगर मान लीजिए मतभेद हो भी जाते हैं तो लड़ने की जरूरत नहीं है। ना, भारत में ये एक हिंसा एक बहुत बड़ी समस्या है। हमारे देश में ना हर तरीके के वो मिलेंगे। कई बार आप देखोगे कि एक ही गली है, एक मोहल्ला है, उस मोहल्ले के अंदर हिंदू भी रह रहे हैं, मुस्लिम भी रह रहे हैं, अलग अलग समुदाय के लोग रह रहे हैं, बड़े कई दशकों से रह रहे हैं, प्यार मोहब्बत से रह रहे हैं। एक का होली दिवाली आती है तो दूसरे समुदाय के लोग उनके घर में आकर के उनके साथ मेल मिलाप करके खुश होकर के खेलते हैं। दूसरी जगह जब वहां पर ईद आती है तो यहां से लोग उधर जाकर के उनके घर पे जाकर के मस्त मजे से खाना खाते, मिलते, मेल मिलाप चलते हैं। लेकिन आप देखना कि कई बार जब सांप्रदायिक तनाव आता है, है ना, सांप्रदायिक तनाव पैदा होता है और लोग भड़काते हैं एक दूसरे के खिलाफ, तो वही लोग जो दशकों से एक साथ रह रहे थे एक दूसरे के खून के प्यासे हो जाते हैं, एक दूसरे को मारने पर उतारू हो जाते हैं, है ना। तो इन सब का एक दृष्टि, ये जो समुदाय है, ये जो इस तरीके के फाउंडेशन है, इनकी कोशिश ये रहती है कि लोगों को इस चीज के बारे में सक्षम बनाया जाए, इन अवेयर बनाया जाए कि सिचुएशन कितनी भी खराब हो, संयम रखना बहुत जरूरी है, समझदारी रखना जरूरी है, अपनी भावनाओं के अंदर बह करके जो छोटे सेंटीमेंट्स है, थोड़े समय के लिए सेंटीमेंट्स हैं, एक दूसरे के खिलाफ इस तरीके की हरकत नहीं करनी। तो ऐसे में ये लोग क्या करते हैं समझिए, ये ऐसे एग्जाम्पल सेट करते हैं, जैसे कि अगर हम बात करते हैं कि अलग-अलग कार्यक्रमों से उनमें ऐसे उदाहरणों को प्रमोट करते हैं जिन उदाहरणों से सांप्रदायिक सौहार्द बने। आप भारत में देखना कई सारे ऐसे एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे कि एक क्षेत्र था, मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूं कि भारत में एक जगह पर दंगे हुए, ठीक है। अब उस दंगे हुए तो दो मोहल्ला था, ठीक है, इसमें दो मोहल्ले हैं, ठीक है, एक का नाम है मोहल्ला ए और एक का नाम है मोहल्ला बी। मोहल्ला बी।
अब ऐसे में मान लेते हैं मोहल्ले ए में बहुसंख्यक, बहुसंख्या में कुछ समुदाय हैं और कुछ समुदाय जो है अल्पसंख्यक हैं, ठीक है। और सेम ऐसा देख लेते हैं कि मान लेते हैं कि मोहल्ला ए है, यहां पर हिंदू लोग हैं वो बहुसंख्यक हैं और अल्पसंख्यक मुस्लिम हैं, ठीक है। और दूसरी तरफ हम देख लेते हैं बी में, यहां पर भी इसी तरीके के कैटेगराइज कर लेते हैं बहुसंख्या, और बहुसंख्या में हम देख लेते हैं कि यहां पर बहुसंख्यक जो है वो मुस्लिम है और अल्पसंख्यक जो है वो हिंदू है, ठीक है। इसको बड़े ध्यान से समझना, ये एग्जाम्पल हैं, इसमें हिंदू हैं। जब दंगे होते हैं ना, तो उस टाइम, दंगे के टाइम कुछ ऐसे असामाजिक तत्व लोग होते हैं जो एक दूसरे की सद्भावना, भाईचारा, एकता को तोड़ने की कोशिश करते हैं। वो अपने आप को एक धर्म का रक्षक ठेकेदार बनना करके लग चलेंगे और दूसरे धर्म के लोगों को सिर्फ इसलिए मारने लग जाते हैं कि वो दूसरे धर्म के, अपने अंदर की कुंठा निकालने के लिए बस, और कुछ नहीं। तो ऐसे में कई सारे एग्जाम्पल्स ऐसे आते हैं कि एक क्षेत्र था, एक मोहल्ला था, उसके अंदर दंगे हो गए, हिंदू मुस्लिम दंगे हो रखे एक क्षेत्र के अंदर, और उस एक मोहल्ले के अंदर हिंदू बहुसंख्या में और मुस्लिम अल्पसंख्यक है। अब कुछ दंगाई लोग आते हैं, कोई ऐसे असामाजिक तत्व, दंगाई लोग, वो वहां पर मारने के लिए आते हैं अल्पसंख्यक लोगों को। तो उस क्षेत्र में वहां के जो बहुसंख्यक लोग हैं, जो उनके अड़ोसी पड़ोसी हैं, वो खुद उनके सामने, उन दंगाइयों के सामने डट करके खड़े हो जाते हैं कि हमारे दूसरे भाइयों के लिए, मुस्लिम भाइयों तक पहुंचने के लिए पहले तुम्हें हमसे गुजरना पड़ेगा, है ना, हमसे, हमें, हमें रोध कर, हमें मार करके आगे बढ़ना पड़ेगा, तब तुम वहां पर पहुंचोगे, नहीं तो पहुंचने नहीं देंगे। रक्षा के लिए खड़े हो जाते। ऐसे ही उदाहरण ऐसे समुदायों में, ऐसे मोहल्लों में भी आए जहां पर मुस्लिम बहुसंख्यक थे और हिंदू अल्पसंख्यक थे। जब कुछ दंगाई लोग जब वो मारने के लिए आए वहां के अल्पसंख्यक हिंदुओं को, तो वहां पर मुस्लिम लोग वो खड़े हो गए, उनके अड़ोस पड़ोस में रहने वाले सारे, कि बोला कि हम भाई, हम एक साथ जन कई दशकों से रहते आए हैं, हमारे रिश्ते हैं, हमारा प्यार मोहब्बत का रिश्ता है, हमारा भाईचारा है, है ना, इन तक जाने से पहले तुम्हें हमारे साथ करना पड़ेगा, पहले हमें मारना पड़ेगा, तब जा पाओगे। तो वो उन्होंने रक्षा करी। आप सूर्यवंशम मूवी देखना, एक नई मूवी आई है अक्षय कुमार की, बहुत अच्छी मूवी थी, उसमें आप देखना कि किस तरीके से जब एक बम ब्लास्ट वाली सिचुएशन वहां पर दिखाई जाती है कि बम एक जगह पर, और वहां पर मंदिर भी है, वहां पर मस्जिद भी है, तो कैसे सभी धर्म के लोग अपने अपने दूसरे धर्म के जो धार्मिक प्रतीक हैं, प्रतीक है, उनको करवाने में मदद करते हैं, है ना। मुस्लिम लोग हिंदू मूर्ति को संभल करके हिंदू पुजारियों के साथ उसको दूसरी जगह पर ले जाने की कोशिश करते हैं, है ना, मदद करते हैं। हिंदू लोग मुस्लिम व्यक्तियों के जो धार्मिक स्थल की जो चीजें उनको सुरक्षित पहुंचाने में मदद करते हैं। तो वो भाईचारा, इस तरीके के उदाहरणों को आगे लाने की आवश्यकता है, इनको हीरो बनाने की आवश्यकता है। ये लोग जो इस तरीके की आपके लिए एकता की मिसाल पेश करते हैं, इनको नेशनल हीरो बनाने की आवश्यकता है, इनका प्रचार प्रसार, इनको प्रमोट करने की आवश्यकता है। लेकिन दिक्कत क्या है कि हमारे यहाँ पर राजनीति लोग क्या करेंगे, राजनेता लोग क्या करेंगे, वो ऐसे लोगों को, को ही किनारे करने लग जाते हैं, ऐसे लोगों को ही सबसे पहले फंसाने शुरू कर देते हैं। क्यों? क्योंकि ऐसो इनको कारण जो वहां पर जो पॉलिटिक्स है, जो जिनका धर्म जाति राजनीति के आधार पर इनकी राजनीति की रोटियां सिकती हैं, वो सिकनी बंद हो जाएंगी, है ना। तो उनका तो वोट बैंक जाने का डर रहता है। तो ऐसे में वो इन लोगों को हीरो बनने ही नहीं देते हैं। वो हीरो किनको बनाएंगे? एक ऐसे व्यक्ति को जिसके कारण दंगे हो जाते होंगे, है ना। और जब दंगे हो जाएंगे उसके बाद दंगे में हजारों लाखों लोग मर जाएंगे, है ना। और उसमें और जिसने खुद कई लोगों को मारा होगा उस व्यक्ति को वो निकाल करके लाएंगे, उभारेंगे, मालाएं पहनाएंगे, है ना, पूजा करेंगे कि देखो ये है व्यक्ति, ये है हीरो। और बाकी लोग भी उसी सेंटिमेंट्स। फिर लगता है यार कि हम किस दिशा में जा रहे हैं, हमारा समाज किस दिशा में जा रहा है, है ना। तो हमें अपनी मानसिकता को बदलने के साथ साथ हमारे एजुकेशन सिस्टम को भी बदलना पड़ेगा और इन्हीं लोगों के ऊपर साथ लेकर के चलना पड़ेगा। धर्म से वो निकल जाना पड़ेगा, है ना। धर्म, जाति, ये ऊंच नीच भेदभाव, इन सबसे बाहर निकलो, इनसे बाहर निकल करके वो करो। इवन मैं तो ये भी देखता हूं कि कई बार आ, कई बड़े फनी से किस्से आते हैं, किस तरीके के किस्से आते हैं समझिए। आज जैसे वैलेंटाइन डे है, प्यार मोहब्बत का दिन है, सब लोग प्यार मोहब्बत के लिए करने के लग रहे हैं। मैं स्कूल में था तो स्कूल वैलेंटाइन डे तो बहुत पहले से मनाया जाता है। मैं आपको अपने स्कूल का किस्सा बताता हूँ। मैं था ट्वेल्थ क्लास के अंदर, गांव में था, गांव में पढ़ते थे हम। अब ट्वेल्थ क्लास में लड़के लड़कियां यंग हो जाते हैं, उस एज में आते हैं, सोलह सत्रह अठारह की एज में, है ना, वो आंधी और तूफान की एज होती है, बहुत सेंटिमेंट्स हावी रहते हैं। तो उस टाइम मैंने ये चीज़ देखी कि लोगों को एक दूसरे से प्रेम तो था, प्रेम तो होता था, लेकिन वो प्रेम करने से पहले भी ये सुनिश्चित कर लेते थे कि सामने वाला किस धर्म का है, है ना, और किस जाति का है। तो वो ये सुनिश्चित करके फिर प्रेम कर देते थे। वो ये देखते थे कि अगर किसी से प्रेम का इजहार भी करना है तो जिस धर्म का वो है उसी धर्म का हो, है ना, जिस जाति का है वो उसी जाति का हो। क्यों? क्योंकि वहां पर क्या धारणा फैली हुई थी समझिए, मैं बताता हूं। ग्रामीण क्षेत्रों में जहां पर मैं रहता था उस तरह में वहां पर धारणाएं क्या फैली रहती थी। लोग उसको बोलते थे ओनर किलिंग, ठीक है, ओनर किलिंग की घटनाएं बहुत ज्यादा होती थी। लोग कहते थे कि हम प्यार के खिलाफ नहीं है, प्यार करो, लेकिन उसकी दो कंडीशन है। एक तो जिससे प्यार करोगे वो तुम्हारे धर्म का होना चाहिए और दूसरा तुम्हारी जाति का होना चाहिए। <laughs> तो मतलब वो ये कहते थे कि प्यार करो लेकिन अपने धर्म और जाति देख करके, ऐसे मत करो किसी भी दूसरे धर्म या दूसरी जाति से। तो बच्चों में भी ये धारणा थी, है ना, कि मेरे को ऐसे समझ लिया गया अपनी जाति वाले से प्यार करूंगा, अपनी जाति वाले से प्यार करूंगी। तो मेरे को ये समझ में नहीं आता था कि यार ये कैसा प्यार है जो जाति और धर्म देख करके किया जाएगा। अब भाई जिसको सामने वाले, किसी व्यक्ति को सामने वाला पसंद आ गया तो पसंद आ गया, अब वो उसको जाति धर्म देख करके थोड़ी पसंद करेगा, ठीक है, वो तो उसकी उस इंसान होने के नाते उसको पसंद करेगा ना। तो जैसे वो एज ऐसी होती है कि इंसान को थोड़ा सा वो होती है, क्रश होने लग जाता है एक दूसरे के ऊपर, होता है ना थोड़ा कि हाँ भाई थोड़े थोड़े टाइम में क्रश भी चेंज होते रहते, तो वो जाति धर्म देख करके नहीं होते, जिसको जो पसंद आएगा वो आएगा। लेकिन इस डर से लोग आगे नहीं बढ़ पाते थे कि यार जाति के नहीं है, धर्म के नहीं है, क्या करेंगे समुदाय वगैरह वगैरह। तो ये एक बहुत गहराई से हमारे लोगों के अंदर बसा हुआ है। जबकि हमें प्रमोट करने की क्या हो सकता है कि आप किसी भी धर्म के हो, किसी भी जाति के हो, इंटरकास्ट इंटर रिलीजन मैरिज बहुत अच्छी चीज़ है। इंसान अच्छे होने चाहिए, जो जिसको पसंद है वो कर लेना चाहिए, इससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन लोग क्या है, लोग ऐसे उदाहरण बनाएंगे कि ये देखो, तो वो टीना डाबी और आमिर का उदाहरण बहुत लोग देते हैं कि देखो वो तो आईएएस थे, रैंक वन टू थे, फिर भी दो अलग अलग धर्म के थे, उनकी शादी नहीं चली। अरे भाई उनका एक दो एग्जाम्पल जिनका नहीं चला उनकी व्यक्तिगत कारणों के कारण नहीं चला, लेकिन आप देखो कि और क्या दूसरे जो एक ही जाति में शादी होती है, एक ही धर्म में शादी होती है, उनके तलाक ही नहीं होते, उनकी संख्या तो निन्यानवे प्रतिशत है। आप उनको तो इग्नोर कर दे रहे हो, है ना, लेकिन एक दो दूसरे केस आ गए उनको कह रहे हो कि तो वो अलग अलग जाति के थे, अलग अलग धर्म के थे, इसलिए नहीं बनी। जिसकी नहीं बननी तो वो नहीं बननी। आज का टाइम ऐसा नहीं है कि जिंदगी भर खींचते रहोगे आप एक दूसरे को कि भाई बस घर वालों ने बांध दिया अब तो बस खींच लो जैसे तैसे करके। आज का समय ऐसा है कि अगर आपकी नहीं बनती ना होता तो आप दूर अलग होने में देरी नहीं लगाते हैं, है ना, क्योंकि उनको अपनी ज़िंदगी जीना ज़्यादा बेहतर है और वो होना भी चाहिए। तो धर्म जाति से निकल करके ये सारी की सारी चीज़ों के ऊपर फोकस करना है, ठीक है। एक मिनट रुकिए, थोड़े से कुछ हमारे यहाँ पर आ, मुक्ति देने का थोड़ा सा समय आ गया है, कुछ को मुक्ति दे देते हैं। चलिए दे दी गई, मुक्ति मिलती रहती है यहाँ पर, मुक्ति देने में बड़े हुए हैं। <laughs> तो ऐसी चीजें करना, इन्होंने कई सारी गतिविधियां करते हैं। ये जो एन एफ सी एच है वो इस तरीके के कार्यक्रम कर चलाते हैं कि जो सामाजिक हिंसा से प्रभावित होते हैं बच्चे, उनकी देखभाल करते हैं, उनकी शिक्षा के लिए जिम्मेदारी, उनकी फंड्स अरेंज करना कि ताकि वो आगे बढ़ सकें, है ना, पढ़ाई लिखाई कर सकें, पुनर्वास कर सकें, उनको रोजगार आदि गतिविधियों में सम्मिलित करना, आपसी सौहार्द को बढ़ाना, ये सारी गतिविधियां यहाँ पर की जाती हैं। और पुरस्कार प्रदान करना ऐसे लोगों के लिए जिन्होंने राष्ट्रीय एकता और सांप्रदायिक सौहार्द के क्षेत्र में बहुत ज़्यादा काम किया हो, बहुत अच्छा काम किया हो। ऐसे लोगों को नेशनल हीरो बनाने की आवश्यकता है और करना भी चाहिए, लेकिन हम लोग इस मामले में कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं। तो ये चीज़ थी राष्ट्रीय एकता को लेकर के, नेशनल इंटीग्रिटी को लेकर के। तो ये रही। सवाल क्या आ जाएगा, बड़े ध्यान से समझना, मेंस में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि विविधता में एकता, विविधता में एकता की विशेषता लिए भारत के अंदर वर्तमान समय में कई सारे ऐसे तत्व हैं जो राष्ट्रीय एकता के सामने चुनौतियां उत्पन्न करते रहते हैं। इन तत्वों का या इन तत्वों के कारण राष्ट्रीय एकता को किस प्रकार का खतरा उत्पन्न हो सकता है, उसको दूर करने के लिए हमें किस प्रकार के कार्य विधियां अपनानी चाहिए। इस तरीके से कोई लंबा चौड़ा बना करके क्वेश्चन दे दिया जाएगा, उसमें आपको ये सारी चीजें, फैक्टर्स जो हैं वो प्रॉपर तरीके से लिख देना है और उसमें समझा देना है दूर करने के लिए। तो इन सबको दूर करने का सिंपल सा तरीके जो हैं वो दो तीन तरीके हैं, उन दो तीन तरीकों के ऊपर फोकस करना मैं आपको बताता हूँ। सबसे अगर आ, हम बात करें तो बड़े ध्यान से समझना, सबसे पहली चीज जो है वो सिविल सोसाइटी है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं सिविल सोसाइटी, नागरिक समाज, सिविल सोसाइटी। अब इस सिविल सोसाइटी के स्तर को, इसकी जागरूकता को, अब मैं इनको बताता हूं, मैं लिख देता हूं आपको, जागरूकता, ठीक है, जागरूकता, तीसरा शिक्षा, ये तीनों चीजें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं, ठीक है, एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। शिक्षित जागरूक सिविल सोसाइटी की आवश्यकता है हमारे देश में, एक ऐसी जागरूक नागरिक समाज की जो सही और गलत में भेद कर पाते हो, जिनको ये पता हो कि उनके लिए सही क्या है, उनके लिए गलत क्या है। आपको मैं एक एग्जाम्पल देता हूं मेरे दोस्त, बड़े ध्यान से समझना। यूरोप की बात करते हैं ना हम, जब हम यूरोप की बात करते हैं, जानते हैं ना यूरोप, जितने भी सूचकांक आते हैं, जितने भी इंडेक्स आते हैं, चाहे वो मानव विकास सूचकांक हो, भूख का सूचकांक हो, महिला सशक्तिकरण का हो, राजनीति को लेकर के हो, पर्यावरण संरक्षण को लेकर के हो, खुशी को लेकर के हो, हर तरीके के सूचकांक में यूरोप के ही गिने चुने चार पांच देश टॉप फाइव में रहते हैं। टॉप टेन कंट्रीज जो है ना, उनमें से मैक्सिमम देश यूरोप के रहते हैं, वही भी खास करके नॉर्डिक देश है ना, Norway, Sweden, Finland, Switzerland, etcetera etcetera. अब वो लोग आखिरकार उनमें ऐसी क्या खास बात है कि वो हर सूचकांक में नंबर वन है, और भारत जैसा देश जो इतना बड़ा विशाल देश है, बढ़ता जा रहा है, वो भ्रष्टाचार के मामले में ज्यादा मजबूत है, है ना, क्राइम के मामले में ज्यादा मजबूत है, है ना। इस तरीके की चीजों में हमारा सूचकांक में नंबर ऊपर है, लेकिन जो अच्छी चीजें हैं उनमें हम बहुत बिल्कुल लास्ट में नीचे नीचे जाते हैं। क्या ऐसा रीजन है? इसका रीजन यह है कि वहां की सिविल सोसाइटी बड़ी जागरूक है, वहां का नागरिक समाज बहुत जागरूक है। उनको पता है कि उनके लिए और उनके देश के लिए सही चीज क्या है। वो भावनाओं में नहीं आते, जाति धर्म भाषा इसमें नहीं आते, फ्री व्री के चक्कर में नहीं आते। इसका एक एग्जाम्पल समझना, भारत में इलेक्शन होता है, चुनाव होता है, तो जितने भी नेता लोग हैं, जितनी भी पार्टियां हैं, वो इलेक्शन के लिए आपके सामने सबसे पहले क्या चीज बोलेंगी? फ्री में देंगे आपको, है ना। एक पार्टी कहेगी मैं आपको फ्री में बिजली पानी हवा दूंगी, दूसरी पार्टी कहेगी कि बिजली पानी तो मैं दूंगा ही दूंगी, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको टीवी भी दूंगी फ्री में। तीसरी पार्टी आएगी, अच्छा टीवी दे रहे हैं, एक काम करते हैं हम तुम्हें साड़ियां साइकिल लैपटॉप देंगे। चौथी पार्टी आएगी पंद्रह लाख देंगे। पांचवी पार्टी आएगी तीस लाख देंगे, हम जीते तो बीस बीस लाख रुपए आपके अकाउंट में डाल देंगे। Free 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 free, है ना। इलेक्शन के टाइम, चुनाव प्रचार करते टाइम गांव गांव घर घर पहुंचेंगे तो जिसको बोतल चाहिए उनको बोतल देख करके आएंगे, ये लो एक एक हो जाए, एक एक हो जाए, फिर घर चले जाना, छलकाए जाम, ठीक है। खंबा जिसको चाहिए उसको खंबा, जिसको नॉनवेज चाहिए, जिसको कोल्ड ड्रिंक चाहिए वो देंगे फ्री में। और लोग डिमांड कर रहे होते हैं कि अच्छा वोट वोट चाहिए, जरा जरा एक और एक पेटी गिरा करके जाओ जरा घर, अगर जिसकी पेटी ज्यादा बढ़िया क्वालिटी की हुई उसको मैं वोट दूंगा। पेटी का मतलब क्या? दारू की, बियर की ना। फ्री की इतनी आदत। अब उनको लगता है, हमें लगता है कि यार फ्री में मिल रहा है, ऐसा फ्री में नहीं है। तो ज्यादातर लोग वोट देते टाइम इन फैक्टर्स पे ध्यान देते हैं। यूरोप के अंदर अगर कोई पार्टी, कोई व्यक्ति अगर किसी को यूं बोल दे कि मैं आपको फ्री एजुकेशन दूंगा, लोग जूते टमाटर निकाल करके उसको मारने लग जाते हैं। ऐसे इंसिडेंट्स वहां पर हुए हैं। क्यों मारने लग जाते हो? बोलते हैं कि तुम हम बेवकूफ समझते हो क्या, तुम तुम हमें ऐसे अनपढ़ गंवार समझा हुआ है क्या, कैसे फ्री में देगा एजुकेशन? एजुकेशन के लिए टीचर चाहिए, स्कूल चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, उनकी सैलरी चाहिए, मेंटेनेंस चाहिए, पैसा लगेगा। पैसा कहां से लाओगे? अगर तू फ्री करेगा तो वो पैसा निकालेगा कहां से? दो ही तरीके हैं, या तो तू भ्रष्टाचार करेगा, या कहीं दूसरे देश से कर्जा लेगा, या फिर हम पे टैक्स बढ़ा देगा। वो पैसा आएगा कहां से सरकार के पास? जनता से तो आएगा। टैक्स बढ़ाएगा तो हमें ज्यादा टैक्स देना पड़ेगा, इसलिए फ्री होगा। हमें चाहिए ही नहीं फ्री, हमें अच्छी क्वालिटी की चीज चाहिए, बेस्ट चीज। हम पैसा देंगे लेकिन हमें बेस्ट क्वालिटी चाहिए, हमें फ्री नहीं चाहिए। वहां की सिविल सोसाइटी इतनी मजबूत है, इतनी अवेयर, इतनी जागरूक है, उनको आप भड़का ही नहीं सकते किसी भी तरीके से कि जाति धर्म भाषा फ्री नहीं लेते। तो हमारे देश की सिविल सोसाइटी को यहां तक उस लेवल की अवेयरनेस लाने की आवश्यकता है। जब हमारी अवेयरनेस इतनी हो जाएगी ना, हम इतने जागरूक हो जाएंगे, तो देश के ये जितने भी ये छोटे मोटे ये छोटे भैया टाइप के लोग हैं ना, ये जो ठेकेदार बने हैं जाति धर्म भाषा के, वो सबका काम धंधा बंद हो जाएगा। उनका धंधा इसी चीज से चलता है, ठीक है। तो एक नागरिक समाज के रूप में हमारी उत्थान, हमारी मैच्योरिटी, परिपक्वता का स्तर बढ़ना होगा। उसके लिए शिक्षा का रोल बहुत ज्यादा है। क्वालिटी शिक्षा, गुणवत्ता परक शिक्षा, गुणवत्ता परक शिक्षा, है ना, ऐसी शिक्षा जो आपको सोचने समझने लायक बनाए, ऐसी नहीं कि जो आपको रोबोट बना दे पढ़ा लिखा। और ये हमारी विडंबना ही है कि एग्जाम के लिए भी तैयारी करने वाले स्टूडेंट भी यही चीज बोलते हैं कि सर कोई जादू की घुट्टी, कोई जादू का ऐसा मंत्र बता दो कि एग्जाम पास हो जाए, सर बता दो इतना इतना पढ़ने से एग्जाम निकल जाएगा। परसों मेरे पास एक लड़की का फोन आया, कौन थी पता नहीं नाम, मध्य प्रदेश से था, उसका फोन मेरे पास आया और आकर के कहती है कि सर सर ये बताओ कि चार महीने अगर मैं जी जान लगा करके पढ़ लूं, मैं अभी शुरू कर रही हूं, मेरा प्रीलिम्स निकल जाएगा। अब मैंने बोला कि भाई अगर चार महीने में तो बिल्कुल नहीं, नहीं, नहीं निकलेगा दोस्त, ईमानदारी से मेहनत करनी पड़ेगी, दो साल का समय लगेगा तब जाकर के निकलेगा। सर आपने तो मेरे को डिमोरलाइज कर लिया, मैंने तो एक टॉपर का इंटरव्यू पढ़ा था, उसने कहा था कि मैं तो केवल चार महीने पढ़ करके मैंने प्री निकाल दिया और मैंने एग्जाम निकाल दिया। बोला कि यार भाई फिर तो मेरी गलती होगी, है ना, तुमने गलत जगह फोन कर लिया, तुम उस व्यक्ति के पास जाओ है और उस व्यक्ति के पास मेरे को भी लेकर के जाओ और ऐसे लाखों स्टूडेंट्स को भी लेकर के जाओ जो पाँच पाँच छः छः साल से तैयारी कर रहे हैं, और उनको वो सूत्र दिलवाओ कि चार महीने में उसने एग्जाम क्लियर कर दिया ना। तो वो ऐसे भटक जाते हैं, क्यों? क्योंकि क्योंकि किसी एक व्यक्ति ने बोल दिया है ना कि मैंने इतने में ये कर लिया, तो वो वास्तविकता से मुंह मोड़ लेते हैं। उनको लगता है कि अच्छा चार महीने में UPSC निकाल लिया, वाह वाह भगवान, ऐसा कहां से पैदा हुए, ऐसे पै... <laughs> इतना गुण। तो वो ऐसे व्यक्तियों, इतने सेंटिमेंट्स इतने हावी रहते हैं उसमें, और इतने गुस्से में उस लड़की ने फोन काटा, सर मैं तो सोच रही थी आपके पास स्कोर करके मेरे को नहीं हो जाएगा, रखो सर फोन। बोलो भाई मेरे को डर लग गया अंदर तक, यार ये क्या कर रही हो भाई। <laughs> तो फिर वो सोचो ऐसे पर्सन फिर सपना देखते हैं कि हम आईएएस बनेंगे। क्वालिटी एजुकेशन ढूंढते ही नहीं है। एग्जाम के लिए यहां पर भी देखेंगे कि यूट्यूब पर देखना कि ऐसी क्लास में बहुत भीड़ रहेगी जिसमें छोटी छोटी चीजें पढ़ा दी जाएंगी, है ना, पूरा चैप्टर, पूरी की पूरी क्लास, पूरी की पूरी बुक को तीन घंटे चार घंटे में खत्म कर दिया गया बस, और उसमें सब लोग भीड़ लगा कर फिर लोग अरे वाह बहुत ज्यादा हो गया, कितना गजब, हमने तो सारा सब्जेक्ट कंप्लीट कर लिया। एग्जाम में कि, कितना कर पाए, आया से मतलब नहीं, कर कितना पाए उसके मतलब है। और कब कर पाओगे? जब सोचने समझने लायक बनोगे, जब विश्लेषण करोगे, एनालिटिक क्षमता आएगी। UPSC का एग्जाम तुक्के से नहीं आएगा, लिखने से आएगा, इंटरलिंकिंग से आएगा, विश्लेषण करने की क्षमता डेवलप करनी पड़ेगी। उसके लिए तो दोस्त डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, और कोई उपाय ही नहीं है। शॉर्टकट नहीं है, स्मार्ट वर्क कर सकते हो लेकिन शॉर्टकट नहीं है, मेहनत ईमानदारी से करनी पड़ेगी, ठीक है, ये चीज है। तो एक तो गुणवत्ता परक शिक्षा पे हमें फोकस करना पड़ेगा, ठीक है, ऐसे सोसाइटी के हीरोज को ऊपर उठाना पड़ेगा जिन्होंने देश के लिए, सोसाइटी के लिए, उनके अच्छे काम के लिए कुछ किया, उनको पुरस्कृत लगातार समय समय पर करना चाहिए होगा, है ना। हम अपने हीरो किन को बनाते हैं? बॉलीवुड स्टार्स, भाईजान भाईजान, और भी बहुत सारे बॉलीवुड स्टार्स, क्रिकेटर्स, इनको हम हमारे हीरो बनाते हैं।
अब ये तो बताओ मेरे दोस्त, उन बॉलीवुड स्टार्स ने और उन क्रिकेटर्स ने या उन फुटबॉलर, मैं ऐसा नहीं कह रहा वो खराब है, अच्छे हैं, हम भी देखते हैं, हमें भी पसंद है उनके सारी चीज़ें देखना, लेकिन मैं यूँ कह रहा हूँ कि नेशनल हीरो की बात कर रहे हैं। किसी भी चीज़ के लिए आप देखोगे वही लोग एडवर्टाइजमेंट कर रहे होते हैं, जबकि उन्होंने तो मोटा पैसा बनाया है लोगों से, कमाया है, है ना। काम क्या क्या, असली हीरो कौन है? असली हीरो कौन है? जो समय पर आपके काम आया हो, है ना, जिसने सोसाइटी के लिए कुछ काम किया हो, जिसने लोगों की शिक्षा के लिए कुछ काम किया हो, लगातार काम किया हो, उत्थान किया हो, किसी का बुरा ना किया हो, भलाई किया हो, है ना, अपना समय अपना जीवन लगाया हो भ्रष्टाचार से लड़ने के लिए, अपना जीवन अपना समय लगाया हो, है ना, लोगों को एक खराब स्थिति से निकाल करके दूसरी स्थिति में ले जाने के लिए, है ना। ऐसे लोगों को हीरो बनाने की आवश्यकता है। उन लोगों का नाम और निशान ही नहीं, वो कहीं पर होते ही नहीं बेचारे, है ना। तो वैसे लोगों को थोड़ा प्रमोट करने की जो है वो आवश्यकता है, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर होंगी। तो ये सारी की सारी चीज़ें आंसर में आपको इन सब चीज़ों को तर्क के साथ लिखना है, एक्सप्लेनेशन के साथ लिखना है, तो हो जाएगा। और आप सभी को अभी एक और क्लास है, लगभग 10-15 मिनट के बाद उस क्लास को भी लेंगे, तो m laxmikant की पुस्तक समाप्त हो जाएगी, ठीक है। लास्ट चैप्टर का थोड़ा सा एरिया बच गया था, उसको हम उसमें करेंगे। रात में अभी आना है, 10-12 मिनट रेस्ट लेकर के खा पी करके आ जाना है, उस क्लास में हम बनेंगे। थोड़ा सा एरिया बच गया उसको करते हुए चलेंगे। अब से डेली 9 बजे आपके लिए मैं रहूँगा, 9 से 12, 12:30, 1 बजे तक रेगुलर रहा करेंगे आपके साथ। अब लंबा सफ़र, लंबा साथ हमारा चलेगा। तो उस लंबे सफ़र और उस लंबे साथ के लिए आपका भी हमें सहयोग चाहिए होगा, जितने भी हमारे दोस्त हैं। देखिए मैं तो यही मानता हूँ कि मैं आज यहाँ पर हूँ, इतना हूँ, जो भी हूँ, सब आपके कारण है। आप हैं तो हम हैं, आप नहीं हैं तो हम नहीं हैं, सीधी सी बात है, है ना। तो यहाँ तक जितने आए हैं तो आपके ही कारण आए, तो इसीलिए आपके लिए हम अपनी तरफ से फुल मेहनत करते हैं। अपना पूरा एरिया बहुत डिटेल से मैंने आपके लिए कंप्लीट करा दिया है फ्री में। सोचिए, कंप्लीट अपना एरिया बहुत डिटेल से, इतने विस्तार की क्वालिटी से, जिसके लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च करते हैं लोग, वो क्वालिटी फ्री में यूट्यूब पर देख करके मैंने अपना तरफ से कोशिश की है, क्योंकि आपका ही प्यार रहा, आपका ही स्नेह रहा जिसने हमें यहाँ तक लाया, तो उसकी तरफ हमारी तरफ से कोशिश है। एक और मैंने आप सबके लिए कर दिया है कि मेरा टेलीग्राम चैनल है, वहां पर मैंने सारी पीडीएफ डाल दी है, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। फिर से सुन लीजिए, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, ये टेलीग्राम चैनल है। पूरे UPSC के सिलेबस की केवल एक दो चीजें थोड़ा सा बच गया, उनका भी मैं डाल दूंगा। 90% सिलेबस की पीडीएफ मैंने फ्री में डाल दी है। अच्छे क्वालिटी वाले नोट्स हैं, बहुत बेहतरीन तरीके के नोट्स हैं, उनको मैंने डाल दिया है, वहां से डाउनलोड कर लीजिए, फ्री है सबके लिए। अच्छे से पढ़िए, मेहनत कीजिए, कोई भी दिक्कत हो डायरेक्ट मेरे से बात करिए।
मेरी तरफ से जितनी भी हेल्प हो पाएगी मैं अपनी तरफ से पूरी हेल्प करूंगा। आपको गाइडेंस चाहिए, गाइडेंस के लिए बात कीजिए। आपको एडमिशन लेना है अनअकैडमी पर, सब्सक्रिप्शन लेना है, उसके लिए बात करनी है, उसके लिए कीजिए। आपको पर्सनल गाइडेंस चाहिए आगे तक लगातार पर्सनली, तो एक चीज़ उसमें आपको भी करना पड़ेगा कि अनअकैडमी पर जब भी सब्सक्रिप्शन लें तो L Y L I V E ये कोड है, इसको लगा करके लेना, ठीक है। रेफरल कोड जो है वो याद रखिए, एल वाई लाइव, इसको लगाना, तो आपको एक टीचर की गाइडेंस मिलेगी डायरेक्ट, बिना मैनेजर बिना असिस्टेंट के। मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली प्रॉपर गाइड करता हूं। तो मेरा यही मानना है कि एग्जाम क्लियर करना है तो एक स्टूडेंट तभी क्लियर कर पाएगा जब टीचर के संपर्क में रहे। मैनेजर असिस्टेंट के संपर्क में आपको तकनीकी सहायता मिल सकती है, एजुकेशन वाली सहायता, सही मार्गदर्शन मिलना, कब क्या कैसे करना किधर करना, मोटिवेशन समय समय पर बनाए रखना, है ना, उन सब के बारे में एक टीचर ही ज़्यादा बेहतर तरीके से आपकी हेल्प कर सकता है। और मैं आपके लिए एक टीचर कम दोस्त की तरह हूं, आप खुल करके मेरे साथ सारी चीज़ें शेयर कर सकते हैं, हर तरीके से मैं आपकी हेल्प करता हूं। तो एक टीचर कम दोस्त की तरह आपके साथ एग्जाम पास होने तक मैं बना रहूंगा, हमेशा हेल्प करूंगा। कभी भी ज्वाइन करें, ये कोड याद रख लेना है बस, एल वाई लाइव आपकी सफलता का कोड है। अनअकैडमी पर कभी भी कोर्स ज्वाइन करें, कोई भी कोर्स ज्वाइन करें, जब आपका मन करे तो कोड ये लगाना बस, ठीक है। कहीं से भी कॉल आए तो उनको बोल देना कि एल वाई लाइव कोड से लेंगे, और फिर मेरे से संपर्क कर लेना, मेरे को बता देना, मैं अपने ग्रुप में ऐड कर दूंगा। और डायरेक्ट वीडियो कॉल पर, फोन पर डायरेक्ट आपकी हमारी बातचीत रेगुलर रहेगी, आपको प्रॉपर मैं गाइड करता रहूंगा कैसे पढ़ना है क्या करना है। टेलीग्राम चैनल लेकिन जरूर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, ठीक है, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। जरा एक बार हाउस द जोश बताएंगे मेरे सारे दोस्त, लाइक शेयर नहीं करते यार आप लोग। आपके लिए इतनी सारी अच्छी अच्छी क्लासेस यूट्यूब पर मैंने डाली हुई है, तीस तीस घंटे की, पच्चीस पच्चीस घंटे की, जाकर के देखो, इतनी बेहतरीन क्वालिटी है, इतना कंटेंट क्वालिटी का कहीं मिलेगा नहीं। और जरा जोश दिखाओ सारे के सारे मेरे दोस्त जाने से पहले, हाउस द जोश, जोश कैसा है, एक हाई जोश है कि नहीं? हाउस द जोश। सारे हमारे फाइटर हैं, आप सब लोग वॉरियर हो, पता है ये बहुत बड़ी बात है कि आप जिंदगी की सारी समस्याओं से लड़ते हुए अपनी एग्जाम की तैयारी में जुटे हुए हैं। तो आप अपने, अपने आप को किसी वॉरियर से, किसी योद्धा से कम नहीं समझना है। एक बस एक पॉजिटिव अप्रोच होना चाहिए, एक हाई सर का आंसर आना चाहिए। क्या बात है, बहुत बढ़िया। यही हाई जोश ही तो मेरे को चाहिए आप सब लोगों में। सारे दोस्त क्या बात है, बहुत बढ़िया, तालियां आपके लिए, क्लैपिंग्स, जितने भी हमारे प्यारे दोस्त हैं सबके लिए क्लैपिंग। आज m laxmikant खत्म करा दूंगा, आखिरी चैप्टर की कुछ एरिया, कुछ एरिया बचा हुआ है, वो अभी पंद्रह मिनट के बाद मैं क्लास लाऊंगा, उसमें मैं आपको कंप्लीट करा दूंगा, ठीक है। तो आज आपकी पूरी m laxmikant कंप्लीट हो जाएगी। इनकी मेगा मैराथन सेशन पच्चीस तीस तीस घंटे के सात पार्ट आ चुके हैं। एक आखिरी पार्ट इन सबको जोड़ करके सत्रह घंटे अठारह घंटे का और बनेगा, वो मैं आपके लिए जल्दी ही अगले हफ्ते तक आप सबके सामने प्रोवाइड कर दूंगा। तो मेगा मैराथन सीरीज सात आठ पार्ट में आप देख सकते हैं, सारी हो जाएगी, ठीक है। चलिए, आप सबको बेस्ट विशेष, आप सबको शुभकामनाएं, आप सबको हमारी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। और आप सबको मैं एक बार फिर से यही चीज़ कहना चाहूँगा कि कभी हारना नहीं, कभी डरना नहीं, कभी रुकना नहीं, मेहनत करते चले जाना है। जो मेहनत करेगा वो सफल होगा। पॉजिटिव अप्रोच रखना है। जितनी भी मुश्किलें आए, जितनी भी समस्याएं आए, उन समस्याओं से नहीं डरना है। जब भी समस्या आए, दिक्कत आए, असफलता मिले, इस लाइन को याद रख लेना है कि तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, तू इंसान है अवतार नहीं। गिर, उठ, चल, दौड़ और फिर लड़, क्योंकि हारता वही है जो लड़ता नहीं। तो आखिरी टाइम तक फाइट करना है अपने अपने जब तक जितना जज्बा है, मेहनत है, उस मेहनत के आखिरी समय तक लड़ते चले जाना है। हिम्मत नहीं हारनी है बस। जिस दिन हिम्मत हार गए ना, उस दिन तुम फेल हो जाओगे। लेकिन जब तक हिम्मत बनाए रखोगे, कोशिश करते चले जाओगे, एक ना एक दिन कहीं ना कहीं पर तुम्हारा कामयाबी तुम्हारा इंतजार कर रही होगी, तुम जरूर सक्सेसफुल होगे, कामयाब होगे। बस हिम्मत नहीं हारना है, डट के लगे जाना है, मेहनत करते चले जाना है। और बाकी मैं आप सबके साथ हूं, हम सभी आपके साथ हैं। आपके लिए हमेशा जो भी चीज दिक्कत हो तो अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला टेलीग्राम चैनल है, उसको ज्वाइन कर लीजिए, आपकी सारी समस्याओं का समाधान उस पर मिलेगा। अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला, फिर से बोलता हूं, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। चलिए तो 15 मिनट के बाद मिलते हैं दोबारा से। टेलीग्राम चैनल पर मैं लिंक शेयर कर दूंगा अगली क्लास का, 15 मिनट के बाद उसमें मिलते हैं। तब तक के लिए हमारी तरफ से शुभकामनाएं। लाइक शेयर खूब करना है क्लास को, अपने सभी दोस्तों तक पहुंचाना है, खूब अच्छे से इसको बिंदास लाइक शेयर करते चले जाइए। चलिए आप सबको मेरी तरफ से बेस्ट विशेज, आप सबको जय हिंद, जय भारत, let's crack it.